हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना JEE मेंस का जो माइनर टेस्ट हुआ था उसका डिस्कशन। सो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन नंबर वन। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन में देखिए हमें क्या दिया गया है और क्या पूछा है हमसे। Mister A forgot to write down a very important phone number. ठीक है, श्रीमान ए एक महत्वपूर्ण फोन नंबर लिखना भूल जाते हैं। ठीक है, क्या है वो number? All the remembers is that it started with seven one three and that the next set of four digit involved are one seven and nine with one of these numbers appearing twice. क्या है देखिए, कोई एक फोन नंबर है आपका सात डिजिट का, कितने डिजिट का है? सेवन डिजिट का, जिसके अंदर आपके जो पहले जो तीन नंबर्स है वो है आपके सेवन वन एंड थ्री। ठीक है, और नेक्स्ट जो चार नंबर है वो श्रीमान ए भूल जाते हैं कि क्या थे ये चार नंबर्स, लेकिन उन्हें ये पता है कि वो जो चार नंबर्स थे वो आपके वन सेवन और नाइन, ठीक है, इन तीन डिजिट से मिलकर के बना हुआ है। With one of these numbers appearing twice, ठीक है, क्योंकि देखिए वो चार डिजिट थे यहाँ पर, ठीक है, फोर डिजिट्स, ठीक है, और यहाँ पर आपको तीन ही डिजिट्स दिए गए हैं, वन सेवन और नाइन, और यहाँ पर बिल्कुल आपको बताया गया है कि इनमें से जो एक डिजिट है आपका वो क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। तो सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं कि ये जो तीन डिजिट्स है इसमें से कौन से डिजिट को आपको रिपीट करना है। ठीक है, तो अपन क्या कर रहे हैं, फेवरेबल आउटकम्स निकाल रहे हैं, फेवरेबल। ठीक है, तो एक नंबर को अगर आपको रिपीट करना है तो आपको तीनों में से किसी एक नंबर को सेलेक्ट करना पड़ेगा। सो फॉर एग्जाम्पल एक नंबर मैंने सेलेक्ट कर लिया तीन में से और वो सेलेक्ट हो जाएगा आपका थ्री सी वन वेज से। क्लियर है? जब उसका सिलेक्शन हो जाएगा तो इसका मतलब ये हुआ कि अब आपको पता चल गया कि एक, सात और नौ में से कौन से एक डिजिट को रिपीट करना है। तो अब आपके सामने क्या होंगे, इनमें से एक डिजिट तो आपका रिपीट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल सेवन रिपीट हो गया, सेवन सेवन, और बाकी दो डिजिट आपको पता है कि एक वन होगा और एक नाइन होगा। तो ये जो चार डिजिट आपके आ चुके हैं, इन चारों डिजिट्स को इन चार पोजीशंस पर आपको अरेंज करने हैं। तो इन चार पोजीशंस पर हम कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं उनको, फोर फैक्टोरियल डिवाइड बाई, क्योंकि ये दोनों रिपीट हो रहे हैं तो इसकी वजह से आएगा नीचे टू फैक्टोरियल। ठीक है, ये थ्री सी वन क्यों आया, क्योंकि हमें एक डिजिट को रिपीट करना था, और ये इन चारों का अरेंजमेंट्स, इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए कितना आएगा, ये आएगा बच्चों three into four factorial twenty four और डिवाइड बाई टू, इसे काट दीजिए twelve, so three into twelve there will be equal to thirty six. तो ये हो गए बच्चों आपके क्या, फेवरेबल आउटकम। ठीक है, अब आपसे आगे क्या पूछा है देखिए, Phone number and dial randomly. He guess and phone number and dial randomly. The odds in favour of dialing the correct telephone number is. देखिए बच्चों, अब ये जो चार डिजिट है, जब इन चार डिजिट्स को वो डायल कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें से करेक्ट कॉम्बिनेशन तो आपका एक ही होगा, ठीक है। आ, ये तो आपके पास में टोटल आ गए, ठीक है ना, ये कितने आ गए टोटल आउटकम्स, ये फेवरेबल नहीं, ये टोटल कितने पॉसिबल हो सकते हैं वो आउटकम्स आ चुके हैं। टोटल वो कितने तरीके से डायल कर सकता है, 36 वेज से, और उन 36 वेज में से जो करेक्ट कॉम्बिनेशन होगा वो तो एक ही होगा, और वो जो करेक्ट कॉम्बिनेशन होगा, ठीक है, वो होगा बच्चों हमारा favourable outcome. So favourable outcome कितना हो जाएगा, एक। क्यों? क्योंकि करेक्ट तो एक ही कॉम्बिनेशन होगा, कोई भी फोन नंबर होता है आपका वो करेक्ट तो सिर्फ एक ही बार हो सकता है। और अनफेवरेबल कितने हो जाएंगे या non favourable, non favourable outcome कितने हो जाएंगे, क्योंकि टोटल आउटकम्स कितने आ रहे थे बच्चों आपके 36, और उसमें से नॉन फेवरेबल आउट, फेवरेबल एक है, तो नॉन फेवरेबल कितने आ जाएंगे बच्चों 35, ठीक है। आपको ऑड्स इन फेवर पूछा गया है, ऑड्स इन फेवर क्या होता है बच्चों, favourable upon non favourable outcome का रेशियो, और यही होगा बच्चों आपका आंसर। तो वापस आके देखते हैं वन बाई थर्टी फाइव हमारा कौन सा आंसर है, that is first option. Clear है। चलिए इसी तरीके से आगे चलते हैं और बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए हमारा क्या, ये देखिए एक बहुत ही आ, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। आपने बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे सॉल्व किए होंगे। A natural number x is chosen at random from the first 100 natural number. पहले 100 नेचुरल नंबर्स, एक से लेकर के 100 तक के जो नंबर्स है, ठीक है, उसमें से आपको एक नंबर सेलेक्ट करना है, चूज करना है, ठीक है। The probability that this number will be satisfy this inequality, इस चीज की क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि वो इस इनइक्वलिटी को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हम अपन इस इनइक्वलिटी का सॉल्यूशन। तो इस इनइक्वलिटी का सॉल्यूशन देखेंगे तो यहाँ पर देखिए तीन नंबर है हमारे सामने, पहला है 20, दूसरा है 30 और तीसरा है बच्चों अपना 40, ठीक है। जब भी अपन किसी इनइक्वलिटी को सॉल्व करते हैं तो क्या करते हैं, नंबर्स को नंबर लाइन पे पुट करते हैं और फिर बच्चों इनको साइनिंग करते हैं, negative positive negative positive negative positive negative, right hand side से स्टार्ट करते हैं और उधर पीछे की तरफ अपने को जाना होता है, ठीक है। अब आपको क्या होनी चाहिए इस इनइक्वलिटी में से, आपको वो नंबर्स लेने हैं जो जीरो से छोटे हो बच्चों। तो जीरो से छोटे कौन कौन से नंबर है, और साथ में ये भी ध्यान रखना है कि बच्चों आपको कौन से नंबर्स यूज करने हैं, नेचुरल नंबर, प्राकृत संख्याएं आपको यूज करनी है 100, प्रथम 100 प्राकृत संख्याओं में से। तो ध्यान से देखो, सबसे पहले नेगेटिव आ रहा है 20 से पहले, मींस 20 से पहले जितने भी आपके पास में नंबर्स होंगे, तो 20 से पहले कितने नेचुरल नंबर्स होंगे उसको इस बॉक्स में लिख दो।
देखो पहला नेचुरल नंबर वन है तो one two three up to nineteen, तो यहाँ पर टोटल नाइनटीन नेचुरल नंबर होंगे। कहां से कहां तक? वन से लेके नाइनटीन तक, ठीक है, जो इसको सेटिस्फाई करेंगे। क्योंकि इक्वल का साइन नहीं है तो आपको ट्वेंटी का यूज नहीं करना है। हाँ, अगर इक्वल टू का साइन होता तो ट्वेंटी भी आ जाता वहां पर। इसके अलावा और नेगेटिव नंबर आएंगे। देखो बच्चों यहाँ पर, यहाँ पर काफी सारे नेगेटिव नंबर्स होंगे और ये अपने कहां से कहां तक होंगे, फिर से अगर इनको डिस्कस करें तो अपन थर्टी वन से लेकर के थर्टी नाइन तक ये सारे के सारे नेचुरल नंबर भी आपके यहाँ पर आएंगे जो इस इनइक्वलिटी को सेटिस्फाई करेंगे। तो थर्टी वन से थर्टी नाइन के बीच में कितने नेचुरल नंबर होंगे बच्चों? नाइन नेचुरल नंबर्स होंगे। तो इस बार आपका जो फेवरेबल आउटकम्स होंगे यहाँ पर वो कितने आएंगे बच्चों? फेवरेबल आउटकम आएंगे आपके nineteen plus nine that is twenty eight, ठीक है। टोटल आउटकम तो आपके पास में सौ है, आपको दिया गया है कि टोटल कितनी संख्या है, सौ प्राकृत संख्याएं। So total number of outcomes कितने हैं हमारे पास में? Total number of outcome hundred. Probability निकालनी है यहाँ पर, तो प्रोबेबिलिटी क्या होती है? Favourable outcome divide by total outcome. इसको इससे डिवाइड की कर दीजिए, सो ट्वेंटी एट बाई हंड्रेड, ये चार से कट जाएगा बच्चों, चार से इसमें भाग दे दीजिए तो यह आ जाएगा सात बटे पच्चीस, ठीक है। और यही होगा हमारा आंसर। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों हमारा? फोर्थ ऑप्शन। तो जैसे मैंने कहा था बहुत ही आसान क्वेश्चन था जो आपका पूछा गया था। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर और, देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में अपने को क्या करना है। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको बोला गया है कि there are four defective item in a lot consisting of ten item, ठीक है। आपके सामने कोई एक लॉट है जिसके अंदर टोटल दस आइटम है और उसमें से आपको क्या करना है बच्चों, उसमें से चार आपको बोला गया है डिफेक्टिव आइटम है, मींस उसमें से छह आपके सामने सही आइटम है, ठीक है ना। टोटल कितने हैं? दस, उसमें से छह तो बच्चों आपके पास में कैसे हैं, चार तो डिफेक्टिव है, चार तो डिफेक्टिव और रिमेनिंग जो छह है वो कैसे है बच्चों, वो करेक्ट है, ठीक है, वो सही है, ठीक है ना। चार खराब हो रखे हैं, बाकी छह के बिल्कुल सही है। From this lot we select five item, अपने को इन दस में से बच्चों पांच आइटम सेलेक्ट करने हैं, ठीक है, रेंडमली, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स तो कितने हो जाएंगे बच्चों टोटल, क्योंकि दस में से पांच सेलेक्ट करने हैं, so that is ten C five. अब बात करते हैं बच्चों फेवरेबल आउटकम, तो फेवरेबल के लिए देखिए आपको अगेन आगे दिया हुआ होगा the probability that there will be two defective item among them, means बच्चों आपने ये जो पांच आइटम सेलेक्ट किए हैं इन पांच में से दो आइटम्स आपके कैसे हुए, डिफेक्टिव, और बाकी सब सही है। तो डिफेक्टिव अपने पास टोटल कितने थे, चार, तो उन चार में से बच्चों दो को सिलेक्ट कीजिए, that is four C two, और छह थे बच्चों आपके पास करेक्ट, और टोटल बच्चों आपको सिलेक्ट कितने करने थे, पांच करने थे, दो डिफेक्टिव आप सिलेक्ट कर चुके हो तो करेक्ट में से आपको तीन और करने हैं, तो वो आ जाएगा बच्चों आपका सिक्स सी थ्री।
ठीक है, अगेन देखिए फेवरेबल और टोटल आ चुके हैं, तो प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हो आप, favourable divide by total number of outcomes. दोनों की वैल्यू हमें अपने पास गिवन है, अपने गिवन नहीं अपने कैलकुलेट कर ली है। फोर सी टू होता है बच्चों आपका सिक्स, ठीक है ना, कैलकुलेट कर लीजिए आप लोग। Four into three twelve, twelve by two six, six C three ये होगा बच्चों आपका six into five into four by six, six से सिक्स कट जाएगा, so five into four twenty divide by ten C five कितना होगा बच्चों, टेन सी फाइव को देखो कैलकुलेट करते हैं, ten into nine into eight into seven into six, ठीक है, और साथ में बच्चों एक से लेके पांच तक का प्रोडक्ट जो होता है बच्चों आपका वन ट्वेंटी फाइव फैक्टोरियल, ठीक है, ये बच्चों आपका आंसर होगा। इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, देखिए अपना आंसर आ जाएगा। ध्यान से देखिए, इस जीरो से जीरो गया, इस दो से ये गया कितनी बार, चार बार, फिर इस छह से ये छह भी चला गया बच्चों, फिर देखते हैं इस चार से ये चला गया बच्चों कितनी बार, तीस बार, फिर और देखते हैं, देखो बच्चों इसमें तीन का भाग चला जाएगा दस बार और इसमें तीन का भाग चला जाएगा तीन बार, ठीक है। अब सब कुछ कट चुका है, ऊपर तो बचा है बच्चों आपके पास में दस और नीचे बचा है देखो एक तो ये थ्री और एक ये seven, so seven into three twenty one, और यही होगा बच्चों हमारा आंसर जो यहाँ पे आ रहा है, that is ten by twenty one, और टेन बाई ट्वेंटी वन हमारा कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फोर, जो कि हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए फिर आगे चलते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा next question, lot A consist of three good and two defective article. देखिए कोई लॉट ए है बच्चों आपका, जिसके अंदर अगेन आपके पास में गुड और डिफेक्टिव, ठीक है ना, गुड और defective. Lot A consist three good and two defective, three good and two defective, clear. फिर आगे एक लॉट बी है बच्चों अपने पास, जिसके अंदर क्या है, इसके अंदर चार गुड और एक डिफेक्टिव आइटम, ठीक है, ये ए और ये बी, ये आपको दिया गया है defective article. A new lot C is form by taking three article from A and two from B. देखो बच्चों आपको एक नया बनाना है आर्टिकल सी, जिसमें से तीन लेने हैं बच्चों आपको ए से और दो लेने हैं बी से, ठीक है। तो सबसे पहले देखो सी की तरफ जाने की प्रोबेबिलिटी कितनी आ जाएगी, ठीक है, इसके अंदर टोटल पांच आइटम है, तो पांच में से आपको तीन लेने हैं, तो ये तो कितना हो जाएगा थ्री बाई फाइव, ठीक है। उसके बाद ए आपके पास में बी है, इसमें से कितने लेने हैं, three article from A and two from B, B से टू लेने हैं, तो बी में भी टोटल पांच आइटम है, तो यहां से यहां पर आने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी टू बाई फाइव। ये तो हो गई बच्चों आपके आर्टिकल सी जो है उसके अंदर जो नंबर ऑफ आर्टिकल्स आ रहे हैं उनके आने की प्रोबेबिलिटी। और आगे क्या बोला गया है बच्चों, the probability that an article chosen at random from C is defective. इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है कि आ, जो आपने जो सिलेक्ट किया है आइटम, ठीक है, वो आपका डिफेक्टिव होगा, ठीक है। तो देखिए जब तीन थ्री बाई फाइव, ठीक है, ये जब आया है आपके सामने, ठीक है, तो इसके साथ में आपके पास में जो डिफेक्टिव आइटम है, ठीक है, उसके आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो इसके साथ में डिफेक्टिव इसमें कितने थे, दो, ठीक है। तो डिफेक्टिव आइटम जब ए में से सिलेक्ट किया है तो उसमें से डिफेक्टिव आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, probability of D by A, ठीक है, that is two by five. ऐसे ही यहां पर निकालो प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफेक्टिव आइटम, इसके अंदर कितनी आएगी, probability of D by B, ठीक है, ये आ जाएगी, इसके अंदर एक ही डिफेक्टिव था, so that is one by five, ठीक है। अब देखो आपके पास दोनों चीजें होगी। सबसे पहले तो सी के अंदर आपके पास में ए से आर्टिकल आएगा, उसके आने की प्रोबेबिलिटी, और उसके बाद उसके डिफेक्टिव आने की प्रोबेबिलिटी, वो हो जाएगी आपकी टोटल प्रोबेबिलिटी। टोटल प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है बच्चों ये, टोटल प्रोबेबिलिटी बराबर पहले इस ए में से तीन बाई फाइव तरीके से आपके ये तीन आर्टिकल सिलेक्ट हो सकते हैं और उसके बाद में उसके डिफेक्टिव होने की प्रोबेबिलिटी हो सकती है टू बाई फाइव प्लस फिर बी में से आपके पास में आ, नंबर ऑफ आर्टिकल दो लेने हैं तो उसके आने की प्रोबेबिलिटी हो सकती है टू बाई फाइव तथा उसमें से डिफेक्टिव आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई फाइव, ठीक है। ये आ गया अपने पास डेटा, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए कितना आएगा, six plus two that is eight divide by twenty five, और यही होगा बच्चों हमारा सही आंसर। और ऐसा ऑप्शन देखिए अपने को दिया गया है, that is third option. Clear. चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और देखते हैं अपने को इस क्वेश्चन में क्या करना है। That is question number five. If two events A and B are such that P A dash बराबर 0.3, P B बराबर 0.4, P A intersection B dash बराबर 0.5, then probability of P divided by A union B dash. ठीक है, डेटा देख ले सभी लोग, हिंदी इंग्लिश में सेम होने चाहिए, ठीक है। कभी कोई कंफ्यूजन लगे तो आप दोनों साइड में डेटा को चेक कर सकते हैं। देखिए दो इवेंट्स ए और बी है, तो इसको अपन वेन डायग्राम से कर लेते हैं। वेन डायग्राम से क्वेश्चन हमेशा आसानी से सॉल्व हो जाता है प्रोबेबिलिटी का, इस टाइप का जो भी आता है, ये ए है और ये बी है, ठीक है। और दो वाले के अंदर बच्चों आपके चार सेक्शन बनेंगे, आपको इन चारों सेक्शंस की प्रोबेबिलिटी निकालनी है अलग-अलग, जो आपको प्रोबेबिलिटीज दी गई है उन्हीं की हेल्प से। सबसे पहले देखिए अपन इस प्रोबेबिलिटी को देखते हैं, इससे अपने को एक बहुत ही आसान सा सेक्शन सीधा दिखाई दे जाएगा। ए का इंटरसेक्शन लेना है बी डैश, मतलब बी को छोड़ करके, तो देखो बच्चों ये बी पूरा है, ठीक है, इसको छोड़ करके ठीक है ना, बी को छोड़ करके मींस बी वाला सेक्शन को नहीं लेना है और बाकी जो रिमेनिंग पार्ट है उसका ए के साथ में बच्चों आपको क्या लेना है, ए के साथ में आपको लेना है, तो वो ये सेक्शन होगा और इस सेक्शन की प्रोबेबिलिटी आपको दी हुई है कितनी, 0.5। तो ये पहला सेक्शन जिसकी प्रोबेबिलिटी आपको पता चल चुकी है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट सेक्शन की ओर। नेक्स्ट सेक्शन है देखो बच्चों P A dash. P A dash का मतलब क्या हुआ बच्चों, ए को छोड़ करके बाकी जितनी भी प्रोबेबिलिटीज, ठीक है, और वो कौन कौन सी है बच्चों आपको, तो ए को छोड़ करके एक तो ये पार्ट था ए के अंदर, एक पार्ट और है, ठीक है, और इसको छोड़ करके, अच्छा एक चीज और देखो ध्यान से बच्चों, ये प्रोबेबिलिटी अगर 0.5 है, ठीक है, और तो बाकी जो बची हुई जितनी भी प्रोबेबिलिटीज है ना उनका सबका सम भी 0.5 ही होगा, क्योंकि टोटल प्रोबेबिलिटी का जो सम होता है एक एक्सपेरिमेंट के अंदर वो हमेशा 1 होता है। क्लियर? तो यहां पर अगर देखो अपन, इसके पहले इसको देखो, देखो बी की प्रोबेबिलिटी 0.4 है, बी की प्रोबेबिलिटी 0.4 है, मींस बच्चों ये जो पूरा सेक्शन है ना बी वाला जो सेट है ये हमारा, इसका ये और ये मिलाकर के 0.4 है, ठीक है, और अपने को पता है कि रिमेनिंग पोर्शन जितना भी पीछे जो बचा हुआ है वो टोटल 0.5 है, तो 0.4 बी में आ चुका है, तो बाहर वाला जो सेक्शन है इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी बच्चों, 0.1। ठीक है, ये बात सबको समझ में आ जानी चाहिए, क्योंकि बी की प्रोबेबिलिटी 0.4 है और ये बाकी जो रिमेनिंग पार्ट है इसके अलावा जो अपन ने डैश डैश किया है उसके अलावा बाकी जो रिमेनिंग पार्ट है वो टोटल प्रोबेबिलिटी होगी बच्चों आपकी कितनी, 0.5। तो बी की 0.4 अगर छोड़ दें तो 0.5 में से फिर यहां पर ये जो रिमेनिंग पार्ट बाहर वाला है इसकी प्रोबेबिलिटी होगी 0.1। ठीक है, फिर आते देखो अगला एक है P A dash. A dash means A को छोड़ करके बाकी जितनी भी प्रोबेबिलिटीज है ना वो 0.3 है, तो ए को छोड़कर को पीछे दो सेक्शन बचेंगे देखो बच्चों, एक ये और एक ये, इसकी प्रोबेबिलिटी अपने को पता चल गई 0.1 है और इन दोनों को मिलाकर के अपने को दी गई प्रोबेबिलिटी 0.3 है। इसका मतलब बच्चों ये जो प्रोबेबिलिटी है ये अपनी कितनी है, 0.2 होगी। क्लियर, ये 0.1 और ये 0.2। अब इसके बाद में आपको ये भी दिया गया है कि बी की जो टोटल प्रोबेबिलिटी है वो 0.4 है, तो बी में भी देखो जो दो सेक्शन है, एक ये वाला और एक ये वाला, इसमें 0.2 है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी भी कितनी होगी बच्चों, 0.2। ठीक है, तो इस तरीके से अपने को इन चारों की प्रोबेबिलिटीज पता चल चुकी है। <clears throat> अब देखो इसका क्या मतलब होता है, P B divide by A union B dash. ठीक है, इसका मतलब ये होता है बच्चों आपको ए यूनियन बी डैश में से वो प्रोबेबिलिटी निकालनी है जो बी में प्रेजेंट है। तो पहले अपन देख लेते हैं कि ए यूनियन बी डैश में कौन कौन सा सेक्शन आएगा। ठीक है, तो ए में देखो ए तो पूरा आएगा ही आएगा, मीन्स ये सेक्शन रहेगा प्लस ये सेक्शन भी रहेगा, और बी डैश मीन्स बी को छोड़ करके बाकी जो रिमेनिंग सेक्शन है तो वो आपके पास में बच्चों ये सेक्शन हो जाएगा।
ठीक है ना। ये तो बच्चों किसका काम करेगा, ये तो काम करेगा आपके पास टोटल प्रोबेबिलिटी का। किसका काम करेगा, टोटल प्रोबेबिलिटी। मींस जो नीचे जो आएगा वो इन तीन सेक्शन का सम आएगा, उसमें ये वाला पार्ट नहीं आएगा क्योंकि ये P A union B dash में नहीं है। इस सेक्शन की प्रोबेबिलिटी अपन ने 0.2 देखी थी, तो इसको छोड़ करके बाकी जो प्रोबेबिलिटीज है उसका सम है बच्चों 0.8। क्लियर है। और इसके बाद में इसी के अंदर ये जो सेक्शन है इसी में बी की प्रोबेबिलिटी कितनी है, तो इसी सेक्शन में अगर बी की प्रोबेबिलिटी देखें तो वैसे तो बी के अंदर ये दोनों पार्ट आते हैं, लेकिन अब बच्चों अपने को दोनों नहीं देखने हैं। अब इसी सेक्शन में सी-, अ, बी की प्रोबेबिलिटी सिर्फ ये वाली आएगी, देखो बच्चों यहाँ वाली, ठीक है ना, ये जो प्रोबेबिलिटी है इस सेक्शन में ये है सिर्फ बी के अंदर, और इसकी प्रोबेबिलिटी देखिए अपन निकाल चुके हैं कितनी है 0.2, उसको यहाँ पुट कर दो 0.2 बटे 0.8, इसको काट दीजिए, यही होगा बच्चों आपका answer, that is one by four. ठीक है, और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों हमारा, फर्स्ट ऑप्शन जो फिफ्थ का जो सही आंसर है वो पहला। ठीक है, इस टाइप के जब भी कोई क्वेश्चन आते हैं आप हमेशा उन क्वेश्चनों को इसी तरीके से सॉल्व कीजिए, आपका आंसर हमेशा आसानी के साथ में आ जाएगा। हर सेक्शन की प्रोबेबिलिटी और इस चीज का आपको मीनिंग पता होना चाहिए कि कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का मीनिंग ये होता है, ठीक है, कि इस सेक्शन में से, ठीक है ना, इसको आपको सैंपल स्पेस लेते हुए, ठीक है ना, टोटल आउटकम्स काउंट करते हुए आपको इसी सेक्शन में से इस ऊपर वाले पार्ट की प्रोबेबिलिटी लेनी है और उसको डिवाइड करना है, तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए फिर चलते हैं आगे की ओर, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 के बारे में। देखिए क्या दिया है अपने को, क्वेश्चन नंबर 6 में आपको दिया है coin is biased so that head is 3 time as likely as appear as a tail. देखिए बच्चों प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल कितनी है, मान लेते हैं एक्स है हमारे पास में, ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड कितनी दी है अपने को, 3 time of tail that is 3x। ठीक है, if such a coin is tossed twice, ठीक है ना, इसी कॉइन को अपने दो बार उछाल दिया बच्चों, find the probability that head occurs at least one, कम से कम एक बार हेड आना चाहिए। तो सबसे पहले देखिए अगर बच्चों आप एक हेड और एक टेल को अगर उछालोगे, ठीक है, तो या तो हेड किसी भी कॉइन को जब आप थ्रो करोगे एक कॉइन को, तो या तो हेड आएगा या टेल आएगा, दो ही पॉसिबिलिटी है। तो प्र-, इस सैंपल स्पेस में ये सिर्फ दो ही प्रोबेबिलिटीज पॉसिबल है। इसका मतलब इन दोनों का जो सम होगा x प्लस थ्री एक्स बराबर 1 होगा, तो यहाँ से फोर एक्स बराबर 1, एक्स की वैल्यू वन बाई फोर हो जाएगी। तो यहाँ से बच्चों टेल आने की प्रोबेबिलिटी तो कितनी हो गई वन बाई फोर, और इसकी हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई थ्री बाई फोर। अब देखो अगर आप दो कॉइन को थ्रो करते हो, ठीक है, तो उसमें आपको क्या करना है, that, uh, head occurs at least one, कम से कम एक बार हेड आने की प्रोबेबिलिटी। तो देखिए जब आप दो कॉइन को थ्रो करते हो तो चार केस बनते हैं, लेकिन आपको सिर्फ वो केस लेने हैं जिसमें कम से कम एक हेड आए, मीन्स ये आ सकता है, यह भी आ सकता है, पहले टेल आ जाए फिर हेड आ जाए, और या फिर बच्चों ऐसा भी हो सकता है कि दोनों हेड आ जाए। ठीक है, पहली बार हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी बच्चों, थ्री बाई फोर, और टेल आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई फोर। फिर उल्टा हो जाएगा, ये वन बाई फोर और ये थ्री बाई फोर, और लास्ट में दोनों बार हेड आ रहा है, so three by four into three by four, सबको जोड़ दो, यही होगा बच्चों आपका आंसर। कितना आ जाएगा, nine plus three plus three, nine plus six, fifteen by sixteen. ठीक है, एक तो बच्चों आप इस क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, दूसरा आप ऐसे भी कर सकते हो कि आपको एक बार हेड चाहिए ना कम से कम, तो आप क्या कर दो, वन में से वो घटा दो जब दोनों बार टेल आ जाए। ठीक है, ये बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा। वन माइनस दोनों बार टेल, टेल की एक बार आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई फोर, तो दो बार में one by sixteen, one by four into one by four, that is fifteen by sixteen. ठीक है, इसमें कैलकुलेशन काफी आसान हो जाती है। एटलीस्ट वन वाले क्वेश्चन को आप हमेशा इस मेथड के थ्रू भी सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, अभी अभी जो हमने पीछे क्वेश्चन किया है उसी टाइप का कुछ क्वेश्चन है, लेकिन इसके अंदर तीन प्रोबेबिलिटीज दी गई है। तो पहले अपन उसको देखते हैं, उसको समझते हैं, फिर आगे चलते हैं, देखते हैं क्या करना है। देखिए आपको probability of A event A and C are independent. देखिए अगर प्रोबेबिलिटी इवेंट ए और सी अगर इंडिपेंडेंट है तो क्या कंडीशन होगी, ए इंटरसेक्शन सी बराबर probability of A into probability of C. ठीक है, ऐसा आएगा। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए आपको दे रखी है वन बाई फाइव, बिल्कुल दे रखी है। प्रोबेबिलिटी ऑफ सी बच्चों आपको निकालनी है, और ए इंटरसेक्शन सी की प्रोबेबिलिटी भी आपको दे रखी है, that is one by twenty. ठीक है, इसको काट दीजिए तो यहां से आपको मिल जाएगी प्रोबेबिलिटी ऑफ सी बराबर वन बाई फोर। ठीक है, ये हो गया आपका पहला पार्ट। अब आगे क्या करना है आपको, आपको probability of B union C, क्योंकि ऑप्शंस में आपको क्या करना है, बी और सी इंडिपेंडेंट और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, मींस बच्चों आपको probability of B intersection C चाहिए, तो उसके लिए यूज करते हैं देखिए formula, probability of B union C बराबर probability of B plus probability of C minus probability of B intersection C. ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं, देखिए कितना आएगा अपने पास। Probability of B union C दे रखा है आपको three by eight, that is three by eight बराबर probability of B one by six, one by six, और प्रोबेबिलिटी ऑफ सी देखो अभी अभी निकाली है अपन ने, ये कितनी आ रही है वन बाई फोर, और ये बच्चों आपको निकालनी है probability of B intersection C. इसको इधर ले आते हैं, देखो probability of B intersection C बराबर कितना आएगा, देखो इन दोनों का एलसीएम बारह, ठीक है, सिक्स से टू टाइम प्लस फोर से थ्री और माइनस थ्री बाई एट कितना आ जाएगा। फिर से देखो इसका और इसका एलसीएम कितना आएगा, ट्वेंटी फोर, बिल्कुल ट्वेंटी फोर, ठीक है। यहां से बारह से डिवाइड करोगे two, two into three, five, that is ten minus nine, तो इसका आंसर आएगा बच्चों वन बाई ट्वेंटी फोर, ठीक है। और probability of B intersection C one by twenty four है, और ध्यान से देखना बच्चों बी और सी की प्रोबेबिलिटी, सी की तो थी वन बाई फोर और बी की है वन बाई सिक्स, इन दोनों का प्रोडक्ट भी कितना है वन बाई ट्वेंटी फोर। तो अगेन देखो P B into P C बराबर है पी बी इंटरसेक्शन सी, इसका मतलब बी और सी आपके सामने कैसी होगी, बी और सी जो घटनाएं हैं आपके सामने वो स्वतंत्र होगी, वो आपकी इंडिपेंडेंट होगी, ठीक है ना। पहला ऑप्शन आपका सही होगा। बात कर लेते हैं बाकी ऑप्शंस के बारे में भी। B and C are mutually exclusive, बच्चों अगर बी और सी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होती तो बी इंटरसेक्शन सी आपका जीरो आता, लेकिन वो जीरो नहीं आया है, that means second option आपका गलत होगा। ऐसे तीसरा option B and C are neither independent nor mutually exclusive, नहीं बच्चों इंडिपेंडेंट तो है, अपने पहले चेक कर लिया है, इसलिए तीसरा भी गलत। घटनाएं ए तथा सी आर इक्वी प्रोबेबल, इक्वी प्रोबेबल नहीं है बच्चों, इसकी प्रोबेबिलिटी एक बटा चार, इसकी प्रोबेबिलिटी एक बटा पांच, ठीक है, दोनों की प्रोबेबिलिटी सेम नहीं है, इसलिए ये इक्वी प्रोबेबल नहीं होगी। क्लियर। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर एट के अंदर क्या करना है अपने को। यहां पर आपको क्या दिया गया है, आपको दिया गया है कि a box contain B red two B white ball and three B blue ball where B is the positive integer. ध्यान रखिए बच्चों बी पॉजिटिव इंटीजर है। Three balls are selected at random from the box, तीन बॉल्स आपको सिलेक्ट करनी है बॉक्स में से। If balls are drawn without replacement, ठीक है ना, आपको रिप्लेसमेंट नहीं करना है बॉल्स का। It denotes the A denotes the event that no two of the selected ball have the same colour. देखो कोई भी दो आपके सामने हिंदी में जो बच्चे वो देख ले, एक घटना कोई भी दो निकाली गई गेंदें समान रंग की नहीं है। ये ऐसी घटना है कि आपने जो बॉलें सिलेक्ट की है उसमें से कोई भी दो समान की नहीं है। इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि चलो दो समान नहीं है तो क्या तीनों समान हो सकती है। बच्चों जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन आता है इसका मतलब यह है कि सबकी सब आपकी डिफरेंट डिफरेंट कलर की होगी, ठीक है ना। जब भी इस टाइप का कोई भी स्टेटमेंट आता है आपके इन दोनों चैप्टर्स के अंदर कि no two of the selected balls have the same colour, means दो, उसने दो के लिए कहा है लेकिन कोई भी नहीं होगी, तीन भी नहीं होगी, दस है तो दस की दस आपकी डिफरेंट डिफरेंट कलर की होगी, इसका मीनिंग हमेशा यही होगा, ठीक है। तो आपके ये तीन टाइप की बॉल्स है, तो उसमें से आपको तीन बॉलें सेलेक्ट करनी है, तो पहले तो पहले में से एक सेलेक्ट कर लो बी सी वन, क्योंकि टोटल तीन ही करनी है आपको। फिर दूसरे में से कर लो एक ball two B C one, फिर तीसरे में से कर लो एक ball, that is three B C one. जब आप ऐसे करके एक एक बॉल सिलेक्ट करोगे तो तीनों की तीनों बॉल आपके सामने कैसी होगी, बिल्कुल सेम नहीं होगी। ये जैसे आपके पास में रेड होगी, दूसरी व्हाइट होगी और तीसरी ब्लू बॉल होगी, ठीक है। और टोटल बच्चों आपको कितनी करनी थी, तीन सिलेक्ट करनी थी। टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितनी होगी, B plus two B plus three B, that is six B, तो six B into C three, ठीक है। यही होगी बच्चों आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। और प्रोबेबिलिटी ऑफ ए देखिए सारे ऑप्शंस में देखिए आपको जीरो पॉइंट तीन, that is three by ten, ठीक है। और आपको बताना है कि इसको सॉल्व करने से बी की कितनी वैल्यूज आ रही है। ध्यान ये भी रखें कि बी आपका एक पॉजिटिव इंटीजर भी होगा, ठीक है। तो आइए इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि हमारा आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की। तो अगले पेज पे चलते हैं, फिर आएंगे वापस। चलिए, तो सबसे पहले बी सी वन की वैल्यू होगी बच्चों आपकी बी, ठीक है। टू बी सी वन की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, टू बी, ठीक है। ये मैं कैसे निकालता हूं, ठीक है, आप लोग भी निकाल सकते हैं इसे शॉर्टकट में। देखिए नीचे एक है ना, तो नीचे वाले को एक बार आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई करना है, ऊपर वाले को डिक्रीजिंग में। तो एक बार करना है तो फिर तो दूसरा नंबर आएगा ही नहीं। तो एक नीचे ऊपर बी, इसमें एक नीचे ऊपर टू बी, इसके अंदर एक नीचे ऊपर थ्री बी। ये तो हो गया बच्चों आपके ऊपर का पार्ट। ऐसे ही नीचे वाले में करना है, इसमें देखो ज्यादा आएगा। सिक्स बी को तीन बार बच्चों आपको डिक्रीजिंग, क्यों नीचे तीन है ना, तो नीचे वाले को देखते हुए तीन बार आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई करना है। सो that is six B, फिर आएगा बच्चों सिक्स बी माइनस वन और फिर आएगा बच्चों सिक्स बी माइनस टू, ठीक है। इसके अलावा नीचे जो थ्री है उसको तीन बार इंक्रीजिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई करना है, तो वो ऊपर आ जाएगा one into two into three और बराबर में दे रखा है बच्चों आपको तीन बटा दस, ठीक है। आइए देखते हैं कितना आ रहा है। देखे देखो तीन गुणा दो छह, छह से तो ये छह चला गया, बहुत ही अच्छी बात है। इस बी से ये बी चला जाएगा, ये भी खत्म हो गया। देखो बच्चों इस तीन से ये तीन भी कट जाएगा, ये काम भी अच्छा हो गया। और इस दो से देखो यहाँ पर से दो कॉमन आ जाएगा, नीचे से वो भी कट जाएगा। तो अब ध्यान से देखना, अब बच्चों बी इंटू बी ऊपर तो बचेगा, एक बार लिख लो, टू को भी लिख लो, two B square divide by नीचे से टू कॉमन लेने के बाद में six B minus one into six B minus two और बराबर में है बच्चों अब एक बटा दस। क्यों? क्योंकि तीन तो कट गया था अपना। अब इसको इससे भी काट दो, इस ये इससे भी कट जाएगा और इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए और देखिए देखिए कितना आ रहा है, ठीक है ना। इस इक्वेशन को सॉल्व करना है तो इधर से तो आएगा देखो टेन बी स्क्वायर बराबर राइट हैंड साइड में आएगा हमारे पास में six B into six B that is thirty six, नहीं सिक्स नहीं है बच्चों, क्योंकि यहां से अपने क्या किया था, तीन आ, दो को कॉमन ले लिया था, तो यहाँ पर थ्री बी ही होगा और यहाँ पर वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आएगा, इसको दोबारा देख लेते हैं। देखो इसको दोबारा लिख लेते हैं एक बार, two b square, two common निकाल लिया था, काट भी दिया था, six b minus one into three b minus one. अब इसको मल्टीप्लाई करो, देखो टेन बी स्क्वायर बराबर राइट हैंड साइड में कितना आ रहा है, six into three eighteen b square, फिर आएगा साथ में आपके सामने एटीन के बाद में minus six minus three minus का नाइन बी और प्लस वन बराबर, बराबर में तो आ गया था उधर टेन बी स्क्वायर। सबको इधर ले आओ, देखो ये आएगा eight b square minus nine b plus one बराबर जीरो। इसके फैक्टर कर दो, देखो बच्चों दो फैक्टर्स आएंगे, एक तो बी इक्वल टू वन इसको सेटिस्फाई कर रहा है, आठ और एक नौ, नौ माइनस नौ, तो एक फैक्टर तो होगा बी माइनस वन और दूसरा होगा एट बी माइनस वन बराबर जीरो। तो यहां से देखो जो बी की वैल्यूज तो दो आ रही है, एक वन और एक वन बाई एट, लेकिन मैंने आपको बार बार वहां पर कहा था, देखिए आपको लिख रखा है वहां पर कि बी धन पूर्णांक है, नेचुरल नंबर है बी, तो सिर्फ एक ही आंसर होगा, that is B बराबर वन। तो ये बच्चों आपका आंसर है और इसके करस्पॉन्डिंग आइए देखते हैं अपना कौन सा ऑप्शन सही है। देखिए पहला ऑप्शन इधर तो अपने सॉल्व करेगा, इधर हिंदी में देख लेते हैं, सभी लोग समझ लेना ध्यान से। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए बराबर जीरो पॉइंट तीन के लिए बी का कोई मान नहीं है, तो ये गलत ऑप्शन हो गया बच्चों, क्योंकि बी का एक मान आ रहा है अपना बी बराबर वन, क्योंकि आपको ये दे रखा था बच्चों, देखिए बी धना, धन पूर्णांक है ना, पॉजिटिव इंटीजर है आपका, ठीक है। अगला है देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए बराबर जीरो पॉइंट तीन के लिए बी का ठीक एक मान होगा जो दो से कम होगा, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है बच्चों आपका, क्योंकि एक ही मान होगा और वो दो से कम भी है, उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी वैल्यू वन है। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो आपका सही आंसर होगा वो है बच्चों आपका ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। बाकी इसमें बोला है कि दो से बड़ा है, मान तो एक ही बोला है लेकिन दो से बड़ा, बट ये दो से बड़ा नहीं है। और अगला कह रहा है कि बी के कई सारे मान होंगे, कई सारे क्या है, यहाँ पर तो एक ही मान आ रहा है, इसलिए एक ही इसका सही आंसर होगा। क्लियर? चलिए फिर चलते हैं आगे की ओर और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको क्या करना है, आइए देखते हैं। That is question number nine, the greatest value of the term independent of x in the expansion of this. इसके एक्सपेंशन में x से इंडिपेंडेंट टर्म क्या होगी, ठीक है। देखिए बच्चों इंडिपेंडेंट टर्म निकालने के लिए क्या करते हैं अपन लोग, अपन लिखते हैं इसको टेन सी आर, मान लेते हैं कि R th term T R plus one, ठीक है ना, ये आपकी क्या है इंडिपेंडेंट, तो टी आर प्लस वन कितना होगा टेन सी आर। फिर आएगा देखो बच्चों एक्स इंटू साइन अल्फा की पावर टेन माइनस आर, और साथ में आएगा बच्चों cos alpha divide by x की पावर are.
ठीक है, आपको x से इंडिपेंडेंट टर्म चाहिए, ठीक है, तो x से इंडिपेंडेंट करने के लिए x की पावर को क्या करना पड़ेगा बच्चों, जीरो। तो आइए देखते हैं यहाँ पर x की पावर कितनी है। सबसे पहले इसमें है देखो x, इसमें x की पावर है बच्चों आपकी टेन माइनस are. इसके अलावा इसमें है बच्चों आपके पास में एक x की पावर, that is x की पावर r। बहुत सारे बच्चे अलग अलग कर देते हैं कि ये जीरो हो जाए, ये जीरो हो जाए, लेकिन अलग अलग नहीं करना, पहले एक जगह पे लेके आओ, उसको ऊपर लेके आओ सबको। तो ये आएगा x की power ten minus r minus r. तो इसको जीरो करो बच्चों, इसको जब जीरो करोगे तो ये x से इंडिपेंडेंट हो जाएगा। तो 10 माइनस टू are बराबर जीरो, तो यहां से बच्चों मिलेगी आपको r की वैल्यू फाइव, ठीक है। ये r की वैल्यू फाइव जब आप इसमें वापस पुट करोगे तो आपको देखो यहां से क्या मिल रहा है, ध्यान से देखिए। X तो कट जाएगा क्योंकि x को तो अपने पावर जीरो कर दिया था, तो इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं, और लिखोगे तो भी आपका वहां से कैंसिल आउट हो जाएगा। टेन सी फाइव पहली टर्म आएगी बच्चों आपकी टेन सी फाइव, फिर आएगा बच्चों आपका x की power five into sine alpha, आप लिख लो चाहो तो देखो x की पावर फाइव साइन अल्फा की पावर फाइव, साइन अल्फा की पावर फाइव, यहां से कितना आएगा कॉस अल्फा की पावर फाइव डिवाइड बाई नीचे कितना आ जाएगा x की पावर फाइव। जैसे मैंने कहा था देखो ये तो कटना है क्योंकि अपन ने पहले ही इसको जीरो कर दिया था, और ये बिल्कुल आपका देखिए टर्म x से इंडिपेंडेंट है। अब बच्चों इसका आपको क्या करना है, इसका आपको मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट करना है, the greatest value of the term independent of x in the expansion of this is. तो यही इसकी वैल्यू ग्रेटेस्ट कब होगी, तो देखो बच्चों साइन की वैल्यू ग्रेटेस्ट कब होगी, ये तो है टेन सी फाइव, ठीक है। इसको ऊपर नीचे देखो टू से मल्टीप्लाई करो, दोनों की पावर सेम है, two sine alpha cos alpha, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई किया है तो टू से डिवाइड भी कर दो और पावर फाइव। ऐसा करने से क्या हुआ, ऐसा करने से ये बन गया बच्चों साइन टू अल्फा, और साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है वन, ठीक है, तो इसकी जगह वन पुट कर दो और यही बच्चों आपका आंसर होगा। तो वन अपॉन ये ऊपर तो वन हो गया, टू की पावर फाइव, और इसको बच्चों फैक्टोरियल में कन्वर्ट कर दो तो ये आ जाएगा आपका ten factorial divide by n minus r into r, तो दोनों केस में फाइव फाइव फैक्टोरियल आएगा, सो फाइव फैक्टोरियल का होल स्क्वायर, और यही होगा बच्चों हमारा आंसर। और ऐसा देखिए कौन सा ऑप्शन है, that is third option. So question number nine का जो हमारा सही आंसर है वो है बच्चों आपका तीसरा ऑप्शन। क्लियर है? चलिए फिर आगे चलते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर, देखते हैं उस क्वेश्चन में हमें क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर आपको बोला गया है, देखो बच्चों, the coefficient of x to the power twenty in the expansion of this is, ठीक है, इसके एक्सपेंशन में x की पावर ट्वेंटी का कोएफिशिएंट क्या होगा, ठीक है। आइए सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा टर्म दिखाई दे रहा है अपने को, ठीक है, तो इसको सिंप्लीफाई कीजिए, देखिए कितना आएगा, ये आएगा बच्चों x plus one by x का होल स्क्वायर, ठीक है, और उसकी पावर में दे रखा है बच्चों आपको माइनस फाइव, ठीक है। इसको रहने दो एज it is, इसमें कुछ नहीं करना है आपको, इसकी पावर फोर्टी। फिर से देखो पावर पे पावर है, ये तो मल्टीप्लाई हो जाएगी, पावर को तो बाहर निकाल दो और इसमें ले लो एलसीएम, तो ये बनेगा देखो बच्चों एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, इसकी पावर कितनी हो जाएगी पांच गुना दो दस माइनस टेन और डिवाइड बाई नीचे एक्स, एक्स की पावर भी कितनी हो जाएगी माइनस टेन, और इधर है बच्चों फिर से आपके सामने एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर फोर्टी। देखो इसे सिंप्लीफाई करने से क्या हुआ, अच्छा ये कैसे आ गया, इसका एलसीएम ले लिया अपन ने, एलसीएम लेकर के दोनों पावर को अलग अलग कर दिया, तो ऊपर देखो सेम फैक्टर बन गए दोनों और इसलिए इनकी घातें जुड़ जाएगी, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन इसकी पावर आ जाएगी forty minus ten that is thirty, और इसको भी ऊपर ले आओ, so that is x to the power ten, ठीक है। अब देखो आपसे पूछा क्या है, x की पावर ट्वेंटी का कोएफिशिएंट कितना होगा। देखो इसको एक्सपेंड कर दो आप, ठीक है ना, इसको ऐसे लिख लो x की पावर दस into one plus x square की पावर थर्टी, ठीक है ना। ऐसा लिखने से क्या होगा, ऐसा लिखने से आप थोड़ी सी देर में आपको पता चल जाएगा कि x की पावर ट्वेंटी का एक्सपेंशन क्या होगा। देखो x की पावर दस तो बाहर आ रहा है, अंदर से चाहिए x की पावर दस का कोएफिशिएंट, पहली टर्म आएगी थर्टी सी जीरो, फिर आएगा thirty C one into x square, फिर आएगा thirty C two into x की पावर फोर, फिर आएगा thirty C three into x की पावर सिक्स, फिर आएगा बच्चों thirty C four into x की पावर एट और plus thirty C five into x की पावर टेन। और अपने को यही चाहिए बच्चों। देखिए अगर क्वेश्चन बड़ा होता, ठीक है ना, तब अपन इसको मेथड के थ्रू निकालते हैं, जैसे अभी अपने पिछला क्वेश्चन किया है, बट ये छोटा सा था इसलिए अपन ने सोचा दस तो पहले से ही प्रेजेंट है, थोड़ा सा लिख के देख लेते हैं, पता चल जाएगा दस कब आएगा, तो थोड़ी सी देर में आ गया that is thirty C five, ठीक है ना। बाहर तो इसका मल्टीपल कितना है वन और अंदर है थर्टी सी फाइव, तो थर्टी सी फाइव होगा बच्चों आपका आंसर। लेकिन ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया है और बच्चे इस पर टिक कर देंगे कि नन ऑफ these, लेकिन बच्चों गलत आंसर हो जाएगा क्योंकि जो थर्टी सी ट्वेंटी फाइव है उसकी वैल्यू थर्टी सी फाइव के बराबर ही होती है। आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी एन सी आर बराबर N C N minus R, जब इसको थर्टी में से पच्चीस को सब्ट्रैक्ट करोगे तो पांच ही आएगा और ये ऑप्शन होगा बच्चों आपका सही ऑप्शन नंबर टू। तो यहां पर आपका जो सही आंसर होगा वो है बच्चों आपका दूसरा ऑप्शन। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे की ओर, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर, देखते हैं क्या करना है। क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर देखिए हमें दिया हुआ है कि the number of distinct term in the expansion of this is R, ठीक है ना। एक अपने को ऐसा टर्म दे रखा है और आपको बताना है कि इसके अंदर कितनी डिस्टिंक्ट टर्म होगी। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं पावर 60 को देख करके और बोल देते हैं कि इसके अंदर 61 होगी, ठीक है। लेकिन बच्चों 61 नहीं होगी, क्योंकि सबसे पहले देखिए वो तो तब लगता है जब बाइनोमियल होता है, बट यहाँ पर बाइनोमियल नहीं, यहाँ पर ट्राइनोमियल है, तीन टर्म है। अगर आप एक्स स्क्वायर से इसको भाग दोगे तो आपको दिखाई देगा x square plus two plus one by x square की पावर 60। तो फिर बच्चे सोचते हैं कि अब इसको कैसे करें, ये तो अपन ने पढ़ा ही नहीं, ठीक है। तो इसको करने के देखो बहुत सारे तरीके होते हैं बच्चों कि आपको सभी प्रकार की विभिन्न पदों की संख्या पूछी है और इसके अंदर क्योंकि x एक ही वेरिएबल यूज हुआ है तो ऐसे में क्या होता है कि कुछ टर्म्स अगर आप इसके अंदर मल्टीनोमियल का कॉन्सेप्ट लगा दोगे तो फिर आपको चेक करना पड़ेगा कि कौन सी आ रही है कौन सी नहीं, ठीक है। तो लेकिन देखिए बच्चों ये बहुत ही आसान है, अभी अभी पिछले क्वेश्चन में अपन ने यूज किया, ये वही टर्म है x plus one by x का होल स्क्वायर और साथ में है बच्चों इसकी पावर 60। क्लियर है। इसके अंदर देखिए पावर पे पावर है, ये मल्टीप्लाई हो जाएगी और यहां से आपको मिलेगा x plus one by x की पावर 60 इंटू टू कितना होगा 120, ठीक है। और 120 आते ही बाइनोमियल के अंदर क्योंकि एक x है और दूसरी वन बाई एक्स, ठीक है। तो अब यहां से जितने भी पद आप लिखेंगे, जितने भी टर्म्स लिखेंगे, हर बार बच्चों आपको क्या होगा, एक नई टर्म मिलेगी, ठीक है ना। आप चेक भी कर सकते हो लिख करके। तो 120 पावर है तो इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ जो डिस्टिंक्ट टर्म्स होगी बच्चों वो होगी आपकी 121 और इसी के आधार पर इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बच्चों आपका फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि बाइनोमियल के अंदर टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी होती है, n plus one, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। देखते हैं कि इस क्वेश्चन में अपने को क्या करना है। क्वेश्चन नंबर 12 के अंदर देखिए आपको एक सिग्मा दे रखा है और बच्चों आपको सिग्मा की वैल्यू निकालनी है, लेकिन उसके पहले देखिए एक टर्म है बच्चों यहां पर जिसको आपको सॉल्व करना है। देखिए अगर आपको नहीं पता है कि ये क्या होता है तब बच्चों आप इसके अंदर एनसीआर वाला फॉर्मूला लगाएं और उसको कंप्लीट सिंप्लीफिकेशन कर लें, आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन इसको आप एज ए फॉर्मूला याद रखें, मैं ये चाहता हूं, ठीक है, ताकि आप अपने क्वेश्चन को जल्दी कर पाए। और वो फॉर्मूला क्या होता है देखो, अगर कभी भी दो एनसीआर की टर्म, ठीक है, जिसके अंदर उसका अपर वाला पार्ट समान हो, जैसे यहां पर भी 11 है और यहां पर भी 11 है, ठीक है, और नीचे वाला जो पार्ट है उसमें अगर एक का ही अंतर हो, ठीक है ना, एक का ही अंतर हो, ठीक है, तो ऊपर रखो हमेशा बड़े वाले को जिसका अंदर नीचे वाला पार्ट बड़ा है, और नीचे रखो छोटे वाले को। और ऐसा करके क्या करना है आपको, ठीक है ना, जो बड़ा पार्ट है नीचे वाले में से उसको तो लिख दो नीचे, ठीक है। और जो छोटा पार्ट है ना उसको क्या करो, ऊपर वाले नंबर में से घटा करके लिख दो यहाँ पर 11 माइनस आर प्लस वन, यही होगा बच्चों आफ्टर सिंप्लीफिकेशन इसका आंसर, ठीक है ना। इसको सीधा याद रखिएगा, क्या करना है, पहले तो चेक करना है कि दोनों का ऊपर वाला पार्ट समान होना चाहिए, नीचे वाले दोनों लगातार होने चाहिए। फिर बड़े वाले को ऊपर रखना है और नीचे वाले को नीचे, ठीक है ना। ऊपर वाले का नीचे वाला पार्ट नीचे एज it is, और नीचे वाले के अंदर दोनों का डिफरेंस है ना, ऊपर वाले पार्ट माइनस नीचे वाले का डिफरेंस, इसको लिख दो ऊपर, ठीक है ना। उल्टा लिखना है, ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर, ऊपर वाले को सीधा लिखना है और नीचे वाले के अंदर डिफरेंस में लिखना है। ये शॉर्टकट होगा, इसके आधार पर सॉल्व करोगे तो जल्दी से आंसर आ जाएगा, नहीं तो आप कुछ देर तक फैक्टोरियल में उलझे रहोगे। कितना आएगा देखो, 11 और एक 12 गुणा आर, ठीक है ना, उसको 12 इंटू सिग्मा आर, और फिर 11 प्लस एक 12 कर दिया, minus R into R that is minus sigma R square. दोनों की वैल्यू आपको पता है, एन का फॉर्म, एन के रूप में फॉर्मूले, एन की वैल्यू आपको 11 दे रखी है, वो पुट कर दो, आप अपनी कैलकुलेशन कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखो 11 गुणा बारह बटे दो माइनस यहाँ कितना आएगा, 11 गुणा बारह गुणा तेईस बटे छह, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर लीजिए, देखिए आपका आंसर आ जाएगा आसानी के साथ। क्या आ रहा है, 2 से कट जाएगा 6 बार, ठीक है, 6 से कट जाएगा बच्चों 2 बार, ठीक है। 11 को ले लो कॉमन, तो बारह छकाने बहत्तर माइनस तेईस गुणा दो फोर्टी सिक्स, ठीक है। यह आएगा बच्चों 11 गुणा seventy two minus forty six, बाईस प्लस चार छब्बीस, इन दोनों को गुणा करो, देखो छब्बीस छब्बीस और दो अट्ठाईस, टू एटी सिक्स, ये होगा बच्चों आपका सही आंसर। और अगेन आपका जो सही आंसर होगा फोर्थ, ठीक है। जिन बच्चों को ये चीज नहीं पता है वो प्लीज इसको याद करें जो मैंने आपको बताया है उस तरीके से, और नहीं तो फिर आप क्या करें, इसमें फैक्टोरियल वाला फॉर्मूला लगाएं, 11 factorial divide by R factorial into 11 minus R factorial, ठीक है। ऐसे नीचे वाले में लगाएं 11 factorial divide by R minus 1 factorial, और इसमें से इसको घटाओगे तो 12 माइनस आर फैक्टोरियल, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करना, देखो इससे ये कट जाएगा, बाकी को सिंप्लीफाई करोगे तो आपको यही चीज मिलेगी, ठीक है। लेकिन फिर मैं कह रहा हूं कि आपको याद रखना है जो मैंने आपको ट्रिक बताई है उसको, ठीक है। चलिए फिर चलते हैं आगे की ओर और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की। क्वेश्चन नंबर 13 में देखो अपने को क्या करना है। देखिए बहुत ही एक जबरदस्त क्वेश्चन है और एकदम थोड़ा सा दिमाग लगाते हुए सॉल्व करोगे तो बड़े ही आसानी के साथ सॉल्व कर लोगे। कैसे, देखो one minus x, one plus x plus x square, अगर दोनों की पावर समान होती, ठीक है, तो दोनों को गुणा कर देते, तो कोई बात नहीं बच्चों, समान नहीं है तो समान कर देते हैं पावर। इस पहले वाले फैक्टर में से एक पावर को अलग कर दें, पावर वन को, तो पीछे कितनी बचेगी 2007, ठीक है, तो इसकी भी पावर 2007, इसकी भी पावर 2007, तो ये बन जाएगा बच्चों फॉर्मूला आपका a cube minus b cube, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो मिलेगा आपको ये और इसकी पावर 2007, ठीक है। लेकिन ऐसा करने के लिए आपको एक फैक्टर को पहले अलग करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी पावर कितनी दे रखी है आपको 2008, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना है, इसमें से x की पावर 2012 का कोएफिशिएंट निकालना है। तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा बच्चों, बहुत ही एक आ, सिंपल सी चीज के थ्रू मैं इसको बता रहा हूं। इसको जब भी आप एक्सपेंड करोगे तो इसके अंदर या तो कांस्टेंट टर्म आएगी या x के अंदर 3 की पावर के मल्टीपल्स आएंगे, ठीक है, क्योंकि पावर 3 है तो 3, 6, 9, 12 ऐसी पावर्स आएगी। तो इसमें जितनी भी टर्म्स होगी आपके सामने, ठीक है, वो क्या होंगे बच्चों, x की जो पावर होगी उसमें क्या होंगे, 3 के मल्टीपल्स, ठीक है ना, जीरो भी 3 का मल्टीपल होता है, कांस्टेंट को भी आप ये कह सकते हो, ठीक है। अब देखो जब आप 1 के साथ मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है ना, बाहर जो 1 है तब तो आपको इसके अंदर क्या मिलेंगे, x की 3 की मल्टीपल पावर मिलेगी, 3 की मल्टीपल पावर, ठीक है, और 1 के साथ मल्टीप्लीकेशन करने से तो सारी टर्म्स को, और माइनस x के साथ में अगर करोगे तो 3 के मल्टीपल्स तो यहां प्रेजेंट होंगे और एक पावर यहां पर से आ जाएगी, तो वो बनेगा बच्चों 3 की power m plus one type का। तो आपको इस स्टेप में दो टाइप की टर्म मिलेगी, या तो x की पावर 3m और या x की पावर 3m plus one. लेकिन आपकी ये जो पावर है बच्चों, इसमें देखो इसको 3 से डिवाइड करके देखोगे तो ये x की पावर 3m plus two type का है और इस टाइप की तो कोई टर्म है ही नहीं बच्चों इसके अंदर, तो इसका जो गुणांक होगा वो कितना हो जाएगा आपको, 0। क्लियर? और यही होगा बच्चों आपका आंसर। और नहीं तो आप इसको लिखते रहोगे, करते रहोगे, देखते रहोगे और लास्ट में जाकर के आंसर तो ये आएगा, लेकिन बहुत अपना समय इसके अंदर व्यतीत कर दोगे और उसी के आधार पर फिर आप अपने बाकी क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। क्लियर? चलिए फिर चलते हैं आगे की ओर, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 में देखिए हमें क्या करना है। क्वेश्चन नंबर 14 में आपको दिया गया है कि the interval in which x must lie so that the numerically greatest term in the expansion of this has the numeric, numerically greatest coefficient is. तो अपने को पता है बच्चों इसके अंदर न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म कौन सी होगी, इसके अंदर न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म होगी क्योंकि कोई दूसरा कोएफिशिएंट है नहीं, तो जो मिडल टर्म होगी वही, और मिडल टर्म होगी बच्चों इसके अंदर कौन सी, इसके अंदर वो होगी बच्चों आपकी टी इलेवन।
ठीक है, क्योंकि टोटल 21 टर्म होगी तो 10 इधर 10 इधर, ठीक है ना, 20, और जो बीच में बचेगी वो होगी बच्चों आपकी 11वीं टर्म। तो ये होगी बच्चों ग्रेटेस्ट। तो इसमें दो कंडीशन लगाइए, ये टी 10 से भी बड़ी होनी चाहिए क्योंकि ये ग्रेटेस्ट टर्म है न्यूमेरिकली, और दूसरा टी 11 की जो वैल्यू है बच्चों वो टी 12 से भी बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। टी 10 कितना होगा बच्चों, twenty C nine into X की पावर 9, ये बड़ा होगा किससे, टी छोटा होगा टी इलेवन से, that is twenty C कितना टेन, ऐसा आ जाएगा। और इसमें देखो अभी अभी जो आपको बताया था ना वही लग जाएगा, बड़े आसानी के साथ सोल्व हो जाएगा। ऐसे इधर लगाओ, इधर एक्स की पावर टेन आ जाएगा, ठीक है। इधर कितना आएगा देखो टी ग्यारह, टी ग्यारह तो अभी अभी निकाला देखो ट्वेंटी सी टेन, ठीक है, इंटू एक्स की पावर टेन, और इधर आ जाएगा ट्वेंटी सी इलेवन, इसको ट्वेंटी सी नाइन ही लिख सकते हो बच्चों, ठीक है। और ये बन जाएगा एक्स की पावर कितना, एक्स की पावर ग्यारह, ठीक है। ये सारी टर्म्स निकाल लिए अपन ने, इसको सॉल्व करो। देखो एक्स की पावर नाइन ये कट जाएगा तो इधर तो आ जाएगा एक्स। देखो ये दस बड़ा है और नौ छोटा है, तो आपको क्या बताया था, बड़े वाले के नीचे छोटे वाले को लेके आना है, ठीक है। और इसका तो आएगा नीचे that is दस, ठीक है। और इसका जो डिफरेंस आएगा वो आएगा ऊपर, तो बीस और नौ का डिफरेंस कितना होगा ग्यारह, that is less than one. Same ही आएगा डेटा, बस फर्क क्या है, इसमें एक्स इधर आ जाएगा। इस बार ये कितना है बच्चों ट्वेंटी सी इलेवन, लेकिन इसको आप लिख सकते हो कितना ट्वेंटी सी नाइन, तो इसको इधर ही लेके आएंगे और इधर लाएंगे तो नीचे तो कितना आएगा दस और ऊपर आएगा इसका ग्यारह, लेकिन इस बार x इधर बचेगा। तो ये तो क्या कह रहा है, x आपका जो होगा, ठीक है, वो इलेवन बाई टेन, ठीक है, उससे क्या होगा छोटा होगा, और इसमें क्या कह रहा है x जो है दस बटे ग्यारह से बड़ा होगा, और इसके आधार पर आपका ऑप्शन सही होगा बच्चों सेकंड, ठीक है ना। इसको सही लिख लो थोड़ा, x इधर है ग्यारह उधर है, ठीक है, तो इसको ऐसे लिख लो x will be less than eleven by ten, ठीक है ना। ऐसे इसको सही लिख लो, x दस बटे ग्यारह को इधर ले जाओ तो x will be greater than ten by eleven, तो सेकेंड ऑप्शन हो गया बच्चों आपका सही आंसर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। क्या करना है देखो, the number of possible outcome in a throw of n ordinary dice in which at least one of the dice show an odd number. देखिए मैंने पहले भी आपको कहा है कि अगर आपको एटलीस्ट एक पर ऑड चाहिए तो ऐसा काम करो, ऐसा निकाल दो जिस पर एक पर भी ऑड ना हो, तो टोटल माइनस नो ऑड, ठीक है ना, कोई भी ऑड ना हो तो टोटल कितना होएगा देखो, number of possible outcome in a throw of n ordinary dice. देखिए एक डाइस एन, एन डाइस को आप थ्रो करते हो, ठीक है, तो पहले के अंदर भी आउटकम्स छह आ सकते हैं, दूसरे में भी छह और एन में भी आ सकते हैं छह एन माइनस उसके अंदर बच्चों एक भी ऑड नहीं आना चाहिए, तो ऑड नहीं आना चाहिए तो क्या आ सकता है, इवन, और इवन के तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती है, दो, चार और छह। तो पहली बार में भी इन तीन में से कोई आ सकता है, दूसरी बार में भी, तीसरी बार में भी और लास्ट टाइम में भी, तो थ्री की पावर एन। तो यही हो जाएगा बच्चों आपका at least one odd, at least one so an odd, ठीक है ना, एटलीस्ट नो, देखना क्या है आपको ordinary dice in which at least one of the dice show an odd number, ठीक है ना। तो अपन ने वो निकाल दिया टोटल माइनस, इसके अंदर आ, सारे ऑड वाले अपन ने सेपरेट कर दिए, ठीक है ना, कोई भी ऑड नहीं वो सेपरेट कर दिया, ठीक है। तो पीछे जो बचे हुए हैं आपके सामने केस, उसमें क्या है, कम से कम एक ऑड तो है आपके पास में। इवन जब तीनों इवन थे ना वो सारे अपन ने सेपरेट कर दिए, तो अब जो पीछे जो बचे हुए हैं उसमें क्या है, या तो तीनों ऑड है या दो ऑड है या एक ऑड है, क्योंकि तीनों ऑड वाले तो इवन वाले तो अपन ने सेपरेट कर दिए हैं। तो ये होगा बच्चों आपका answer, that is option number three, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर। देखो क्या है, in a party ten person make their speech. देखिए एक पार्टी के अंदर दस लोग भाषण देना चाह रहे हैं, ठीक है ना, पार्टी में दस लोग स्पीच दे रहे हैं। If A speak before B, A B से पहले स्पीच दे रहा है, और इसके बाद में आपको बोला गया है कि बी स्पीक बिफोर सी, ठीक है ना, बी जो है आपका वो सी से पहले स्पीक दे रहा है, that means B का जो ऑर्डर है वो आपका सी से पहले होगा। तो सबसे पहले ए, फिर बी और फिर सी, ये तीनों के तीनों आपके इस ऑर्डर के अंदर स्पीच दे रहे हैं, और इसी के आधार पर then in how many ways they can make speech, तो वो दस लोग कितने तरीके से स्पीच दे सकते हैं। तो देखिए इसका क्या तरीका रहेगा आपका, इनका ऑर्डर सेम होना चाहिए ए, बी और सी, और अगर इन तीनों का ऑर्डर सेम है, सबसे पहले ए फिर बी और फिर सी, इसका मतलब ये हुआ कि इन तीनों का आपस में कभी अरेंजमेंट्स नहीं करना है आपको। ए हमेशा सबसे पहले आएगा, बी उसके बाद में आएगा और सी आपका हमेशा सबके बाद आएगा, ठीक है। इन तीनों का ऑर्डर हमेशा यही रहेगा, और इसके आधार पर बाकी के जो आपके पास में सात लोग हैं उनको वो आपस में आपके क्या हो सकते हैं, वो आपके आपस के अंदर सबके सब अपना ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो तीन इनका ऑर्डर तो सेम रखना है और बाकी का ऑर्डर चेंज हो सकता है। इसका मतलब ये हो गया टोटल दस फैक्टोरियल तरीके से आप इसको अरेंज कर सकते हो, लेकिन इनका ऑर्डर सेम रखना है, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया कि इसको आप क्या कर दीजिए, थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड कर दीजिए। ऑर्डर सेम रखने का मतलब इनका आपस में अरेंजमेंट्स नहीं करना है। आपस में अरेंजमेंट्स हम कब नहीं करते हैं, जब अपने पास में आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स होते हैं। क्लियर है? एक तरीका तो ये हो सकता है। बहुत सारे तरी-, बच्चे इस तरीके से इसमें सेटिस्फाइड नहीं होते हैं कि ऐसा कैसे हो गया। तो दूसरा जो हमारे पास में वे रहेगा इसको करने का, वो क्या रहेगा, देखिए इनका अपने को ऑर्डर सेम रखना है। इसका मतलब ये हो गया कि बच्चों इसमें तो आपको क्या करना है, इन तीनों का सिर्फ सिलेक्शन करना है, ठीक है ना, ए बी और सी, ठीक है ना, आ, इन तीनों का सिलेक्शन करना है 10 में से आ, आ, तीन को, और बाकी के जो सात है, ठीक है ना, उसका आपको क्या कर देना है, अरेंजमेंट्स कर देना है। क्यों? क्योंकि जब भी अपन सिलेक्शन करते हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, उसमें ऑर्डर काउंट नहीं होता है, ठीक है। और यहाँ पर यही है कि अपने को ऑर्डर इनका क्या रखना है, सेम रखना है, ठीक है ना, ऑर्डर को आपको चेंज नहीं करना है। इसको सॉल्व कर लीजिए, ten factorial divide by seven factorial into three factorial और इंटू सेवन फैक्टोरियल, तो ये तो कट जाएगा, और ten factorial by three factorial ये आपका आंसर होगा। तो ten factorial by three factorial होता है सिक्स, और उसके आधार पर आपका जो सही आंसर होगा वो है बच्चों हमारा थर्ड ऑप्शन। तो सिक्सटीन का जो सही आंसर होगा वो होगा तीसरा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं next question, that is question number seventeen. Seventeen में देखिए हमें क्या करना है, number of even divisors of the number this, इस नंबर के इवन डिवाइजर्स अपने को निकालने हैं। देखिए बच्चों अपने को टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स का फॉर्मूला पता होता है और उसके आधार पर अगर और कोई भी क्वेश्चन आए तो वो सारे क्वेश्चंस आप कर सकते हैं। अगर आपको इसको इवन रखना है तो इसमें से एक दो को बाहर निकाल लीजिए, ठीक है, और पीछे कितना बचेगा, टू स्क्वायर इंटू थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू और इंटू सेवन की पावर वन। अब आप क्या कर दीजिए, इसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स निकाल दीजिए, ठीक है। तो इसके जितने भी डिवाइजर्स आएंगे, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल इसका एक डिवाइजर वन आएगा, लेकिन क्योंकि अपन एक दो को पहले से ही बाहर रख रखा है तो वो दो के साथ में तो मल्टीप्लाई जरूर होगा, क्योंकि उसको अपन काउंट ही नहीं कर रहे हैं डिवाइजर्स में। जैसे फॉर एग्जांपल इसका एक डिवाइजर्स नाइन भी आएगा, लेकिन अपन ने दो पहले से बाहर रखा है। जैसे एक डिवाइजर्स इसमें से चार भी आएगा तो फिर बच्चे सोचते हैं दो को बाहर क्यों रखा, तो चार आया तो कोई दिक्कत नहीं, दो बाहर रखा है, ठीक है, उसके साथ में मिलकर के वो कौन सा डिवाइजर दे देगा, आठ वाला दे देगा, लेकिन देगा हमेशा आपको इवन डिवाइजर, कभी भी ऑड नहीं देगा। तो इसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स निकाल लीजिए, that is three into three into three into two, ये होंगे बच्चों इसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स जो इवन होंगे, ठीक है। तो 27 इंटू टू फिफ्टी फोर, ये हो गया बच्चों हमारा सही आंसर। क्लियर? बहुत ही आसान तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आपको जिस टाइप का डिवाइजर्स चाहिए उसके हिसाब से अपने फैक्टर को बाहर निकाल लीजिए और उसको अपने फैक्टर्स के अंदर काउंट मत कीजिए, डिवाइजर्स में उसको काउंट मत कीजिए और रिमेनिंग पार्ट के टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स निकाल दीजिए, वही होगा बच्चों आपका सही आंसर। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा question number 18।
क्वेश्चन नंबर 18 में देखो क्या करना है। In how many ways can 17 persons depart from a railway station in two car and three auto. देखो बच्चों अपने पास में दो तो कार है, ये है सी वन और ये है बच्चों सी टू, ठीक है, और इसके अलावा तीन ऑटो है अपने पास में, उसको नाम दे देते हैं देखो ए वन ए टू, ठीक है ना, that is auto number two, और फिर है बच्चों आपके पास में ऑटो नंबर थ्री, ठीक है। अब आपको करना क्या है, देखो सत्रह लोग है आपके पास में, depart from a railway station, वो एक रेलवे स्टेशन से जा रहे हैं कहीं पर भी, ठीक है, दो कारों में बैठ रहे हैं और तीन आपके पास में ऑटो में बैठ रहे हैं, ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है। आगे देखते हैं, given that two particular person depart by the same car. देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला गया है यहाँ पर कि दो पर्टिकुलर पर्सन ऐसे हैं जो सेम कार में जाते हैं, चाहे तो वो सी वन में जाएँगे चाहे तो सी टू में जाएँगे, ठीक है। और कार में चार पर्सन can sit और ऑटो में तीन पर्सन can be sit. इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों इन तीनों में तो तीन तीन लोग जाएँगे, नौ तो यहाँ चले जाएँगे और इन दोनों में चार चार आठ, तो, तो टोटल सत्रह लोग चले जाएँगे। लेकिन जो एक अच्छी बात है इसके अंदर, जो क्वेश्चन को अच्छा बनाती है, वो है कि दो पर्टिकुलर पर्सन एक सेम कार में जाएँगे। तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले तो जिन दो लोगों को एक कार में भेजना है उनको बाहर निकाल दो, ठीक है। उसके साथ में अभी कुछ नहीं करना है। जो भी दो पर्टिकुलर बोला गया है ना, इसका मतलब वो जो दो, जो भी दो पर्टिकुलर है जो आपके सामने जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन है उन दोनों को तो बाहर निकालो, ठीक है। पीछे कितने बचेंगे, पंद्रह लोग। पंद्रह में से आपको क्या करना है, आपको ग्रुप्स बनाने हैं, कितने कितने के। अब देखो ये दोनों तो किसी न किसी एक कार में जाएँगे, ठीक है, तो एक कार में तो अब दो लोग और बैठेंगे जिसके साथ में ये दो पर्टिकुलर लोग बैठेंगे जो वीआईपी लोग हैं, ठीक है। जो दूसरी कार होंगी उसमें बैठेंगे चार लोग, ठीक है। और ये तीनों ऑटो है, ऑटो में तो अपने जैसे लोग बैठेंगे, तो इन तीनों में तीन तीन लोग तीनों में बैठने हैं। तो सबसे पहले तो अपन ग्रुप बनाते हैं कि कौन से दो लोग कार में बैठने वाले इन दोनों के साथ में बैठेंगे, कौन से चार लोग हैं जो दूसरी वाली कार में बैठेंगे, और कौन से बेचारे हैं जो ये तीन तीन लोग हैं ये ऑटो में बैठेंगे, ठीक है। तो इन पंद्रह लोगों की ग्रुपिंग करते हैं। देखो यहाँ पर fifteen factorial divide by two factorial, फिर फोर फैक्टोरियल, फिर थ्री फैक्टोरियल, फिर थ्री फैक्टोरियल, फिर थ्री फैक्टोरियल कर दिया। बहुत ही अच्छी बात है। ग्रुपिंग कैसे करते हैं, सबसे पहले तो टोटल जितने होते हैं उनको ऊपर लेते हैं, फिर जो जो नीचे आते हैं टू चार तीन तीन सबको कर दिया। इसके बाद एक बात का और ध्यान रखते हैं बच्चों अपन ग्रुपिंग में, और वो कौन सी बात होती है, वो होती है कि अगर कहीं पर भी सेम डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जैसे तीन तीन बार आ रहा है, तो इसकी वजह से एक थ्री फैक्टोरियल और आ जाएगा बच्चों।
ये अपन ने क्या कर दिया, ये अपन ने ग्रुप बना दिए, एक दो का ग्रुप बना दिया, एक चार का बना दिया, एक तीन का, एक तीन का और एक तीन का। अब आपको क्या करना है कि ये जो दो लोग जो वीआईपी लोग थे जिनको आपने पहले अलग किया था, उनको भी एक ग्रुप में डालना है। और कौन से ग्रुप में डालना है, वो फिक्स है, जिसमें दो का जो आपने ग्रुप बनाया है उसी में डालना है। तो इन दो लोगों को इस ग्रुप में डालने के कितने तरीके होंगे, एक ही तरीका होगा, इसमें कोई चेंज नहीं, एक तरीके से आप इसको इस ग्रुप में डाल सकते हो। तो प्लस दो करते ये कितने हो जाएंगे, चार। ठीक है, अब देखो आपके पास में ग्रुप बन गए, इसमें भी चार है, इसमें भी चार, इसमें भी तीन, इसमें भी तीन और इसमें भी तीन। ठीक है, तो ये जो दो चार चार के ग्रुप है इनको कहां बिठाना है, इन दोनों कारों में। ठीक है, तो पहले वाले ग्रुप से आप पूछेंगे आप कौन सी कार में बैठना चाहते हो, तो वो कहेंगे कि मैं तो इसमें भी बैठ सकता हूँ, इसमें मेरे को कार चाहिए, मेरे को क्या दिक्कत है, कोई सी में बैठो। तो ये इसमें बैठ सकता है या इसमें बैठ सकता है। तो पहले वाला दो तरीके से और दूसरे वाला जो ग्रुप आएगा, क्योंकि इसमें पहले से ही चार लोग बैठ गए हैं, तो उसके पास में बेचारे के पास में एक ही तरीका बचेगा, तो ऊपर आ जाएगा पहले वाला दो तरीके से और दूसरे वाला एक तरीके से। अब आएंगे अपन इनके पास में, इनमें से किसी एक को उठाएंगे और बोलेंगे आप कौन से ऑटो में बैठना चाहते हो, वो कहेंगे किसी में बिठा दो, तीनों एक जैसे ही है। तो पहले वाला क्या है, कि, के पास में कितने तरीके हो गए, तीन तरीके, तीन तरीके से वो किसी एक में बैठ जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने इसको उठाया और यहाँ बिठा दिया, अब दूसरे वाले को आए, आएगा तो इसमें ये तो पहले से ही भर चुका है, तो उसके पास दो ही ऑप्शन बचेंगे, तो पीछे आएंगे दो, और तीसरे वाला आएगा उसके पास में कितने बचेंगे, एक ऑप्शन, उसको लास्ट में डाल दो। क्यों? तो इसमें दूसरे वाला बैठ चुका होगा पहले से ही, तो लास्ट वाले फिर ये दोनों भर गए तो एक ही बचा, तो उसके पास एक ही ऑप्शन। इसको कैलकुलेट कर लो बच्चों, यही होगा आपका आंसर। देखो थ्री टू वन से थ्री फैक्टोरियल कट जाएगा, टू इंटू वन से टू फैक्टोरियल कट जाएगा, तो ऊपर तो बचा सिर्फ फिफ्टीन फैक्टोरियल, नीचे एक चार और तीन बार आपका तीन, तो फिफ्टीन फैक्टोरियल और एक बार चार बचेगा और तीन बार तीन फैक्टोरियल, और इसके आधार पर आपका जो चौथा ऑप्शन है वो है बच्चों सही आंसर। एक बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है आपका ग्रुपिंग का। क्लियर? चले आगे, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, that is question number nineteen. ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में क्या करना है अपने को, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में आपको बोला गया है कि the number of ways to give twenty apple to three boy each receiving at least four apple. देखो बच्चों, आपको बीस एप्पल देने हैं तीन बच्चों को, कितने, बीस एप्पल टू थ्री बॉयज, ठीक है, और each boy receiving at least चार एप्पल। देखो बच्चों, ये तीन बॉय है, पहले का नाम एक्स वन है, दूसरे का एक्स टू और तीसरी का एक्स थ्री, ठीक है। सबको एटलीस्ट चार एप्पल तो देना ही है ना, तो एक काम कर लो, चार चार तो पहले से पकड़ा दो तीनों को, तुम भी ले लो चार, तुम भी ले लो चार, तुम भी चार। एप्पल सब एक जैसे होते हैं, एप्पल में सारे सेव, एक पेटी में सारे सेव एक जैसे होते हैं, आइडेंटिकल मानेंगे।
और चार चार दे दिए, कोई से भी पहले चार एप्पल उठाए, पहले को पकड़ाए, दूसरे चार दूसरे को, तीसरे चार तीसरे को। अच्छा चार चार ही क्यों पकड़ाए, पहले वाले को आठ क्यों नहीं दिए? बाकी अब कितने भी दे सकते हैं, लेकिन अब बाकी अपने पास में कंडीशन है, ठीक है ना, कि चार तो सबको देने ही देने हैं, इसलिए चार चार अपन ने पहले ही दे दिए। अब अपने पास कितने बचे, आठ। वो आठ क्या करने हैं आपको, इन तीनों को देने हैं। अब इसके अंदर आपके पास में चॉइसेज है, आप चाहो तो आठों के आठों पहले वाले को पकड़ा दो, ये आपका ज्यादा अच्छा लग रहा होगा। आप चाहो तो इसको तीन दे दो, इसको तीन, इसको दो दे दो। इसका मतलब आपको क्या करना है बच्चों, इसके नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन, उसका फॉर्मूला क्या होता है, आठ प्लस तीन माइनस एक बटे सी तीन माइनस एक, कितना हो जाएगा, दस सी कितना हो जाएगा, दो, टेन सी टू। ये होगा बच्चों आपका आंसर। और टेन सी टू बच्चों टेन सी एट के बराबर है, तो उसके आधार पर आपका पहला ऑप्शन बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उन्नीस का सही आंसर है आपका फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट है बच्चों अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी में देखिए अपने को क्या करना है, आइए देखते हैं। The total number of ways in which six plus and four minus sign can be arranged in a line such that no two minus sign are together. देखो जब भी आपको किसी को साथ में नहीं रखना होता है तो पहले दूसरे वाले को अरेंज करते हैं, तीन चार पांच और छह। एक रो के अंदर इन छह प्लस साइन को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो बच्चों? देखो अगर ये छह प्लस साइन अलग-अलग होते, डिफरेंट डिफरेंट होते तो छह फैक्टोरियल, लेकिन दिखाई दे रहे हैं सबके सब आइडेंटिकल है तो एक ही तरीके से अरेंज कर सकते हो इनको एक रो के अंदर, ठीक है। अब माइनस साइन को कितनी तरीके से अरेंज कर सकते हो? तो माइनस साइन को अरेंज तो एक ही तरीके से कर सकते हैं, लेकिन अपने पास में अब चॉइस आ गई, आप माइनस साइन को यहां भी डाल सकते हो, यहां भी, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी और यहां पर भी। उनको आप कहीं पर भी एक जगह नहीं डाल सकते। तो पहले आपको एक स्पेस सेलेक्ट करना पड़ेगा। आपके पास कितने ऑप्शन है? तीन, चार, पांच, छह, सात। सात में से आपको चार स्पेस सेलेक्ट करने पड़ेंगे बच्चों। क्यों? क्योंकि उन चार प्लेसेस पर एक एक जगह पर अपन एक एक माइनस साइन को अरेंज करेंगे। माना कि अपने ये चार सेलेक्ट हुए, ये, ये और ये और ये हो गया गलती से, ठीक है। अब इन चार प्लेसेस पर उन माइनस साइन को अरेंज करने का कितना तरीका होगा? तो अगेन बच्चों आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स है तो उनको एक ही तरीके से अरेंज कर सकते हो, क्यों डिफरेंट डिफरेंट होते तो फोर फैक्टोरियल तरीके से अरेंज होते, लेकिन चारों माइनस एक जैसे है तो वो एक ही तरीके से अरेंज होंगे, फोर फैक्टोरियल बाई फोर। इसको सॉल्व कर लो बच्चों, सेवन सी फोर को seven into six into five बटे छह, छह से छह कट जाएगा, सात पंजा पैंतीस, ये होगा बच्चों आंसर। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं इसमें, ठीक है ना, जल्दीबाजी के चक्कर में, ठीक है ना, सिक्स फैक्टोरियल फिर seven C four into three वो फोर फैक्टोरियल कर देते हैं, लेकिन बच्चों ये आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट है, ध्यान रखिए, इसलिए अपना जो सही आंसर होगा वो होगा थर्ड ऑप्शन।
ठीक है बच्चों, फिर चलते हैं देखो आगे की ओर, बात करते हैं next question, that is question number 1। ठीक है, अभी वापस 1 क्यों आ गया, क्योंकि ये है बच्चों अपने इंटीजर टाइप क्वेश्चंस। ठीक है ना, JEE मेंस में आजकल 5 क्वेश्चंस आपके इंटीजर टाइप के भी आते हैं। आइए देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन क्या होगा। M by n in the lowest term be the probability that the randomly chosen positive divisor of 10 to the power 99 is an integral multiple of 10 to the power 88, then the value of this. देखो अभी अभी हमने जो डिवाइजर्स वाला क्वेश्चन किया था बिल्कुल उसके जैसा, पहले तो 10 की पावर 99 के फैक्टर कर दो तो ये आएगा 2 की पावर 99 इंटू 5 की पावर 99। ठीक है, इससे पहले तो निकालो बच्चों टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने आएंगे, n plus one, ninety nine plus one, hundred, और ये भी कितना हो जाएगा 100। ये तो हो गए बच्चों अपने टोटल नंबर ऑफ आउटकम। अब फेवरेबल में क्या करना है कि वो इसका मल्टीपल होना चाहिए, तो इसमें से 10 की पावर 88 को तो कॉमन ले लो। जैसे मैंने पहले कहा था ना, इवन के लिए 2 का मल्टीपल होना चाहिए था, इस बार इसका मल्टीपल होना चाहिए तो इसको तो ले लो कॉमन, तो पीछे बचेगा 10 की पावर 11। अब इस रिमेनिंग के फैक्टर्स निकाल दो, इसके फैक्टर करोगे तो वापस वही 2 की पावर 11 और 5 की पावर 11। तो ये हो गए बच्चों आपके फेवरेबल केस। कितने आएंगे, 11 प्लस 1, 12 गुणा 12, दोनों चीजें आ गई। आपको क्या निकालना है, प्रोबेबिलिटी। फेवरेबल को डिवाइड कर दो किससे, फेवरेबल बटे टोटल। ठीक है, यही प्रोबेबिलिटी होती है। P बराबर फेवरेबल कितने हैं, 12 गुणा 12, 12 इंटू 12 बटे 100 इंटू 100। ठीक है, किससे कटा, 4 से 3 बार, 4 से कितनी बार गया, 4 से गया ये 25 बार। ठीक है ना, फिर 3 बार, फिर 25 बार। तो ये आ गया बच्चों आपका 3 into three nine divide by six twenty five. तो इसमें से एक नंबर तो बच्चों आपका m होगा और दूसरा नंबर n है। अब देखो अपने को क्या करना है, वापिस आते हैं। देखो नौ बटे छह सौ पच्चीस, ठीक है ना, इसकी जो प्रोबेबिलिटी का शॉर्टेस्ट फॉर्म है वो m by N है, मतलब बच्चों m का मान 9 और n का मान 625। ठीक है, तो आपको इस नंबर को m plus N को इस रूप में लिखना है। पहले तो ऐसे लिख देते हैं, देखो 625 प्लस 9 होगा कितना, 634। इसको लिखो, देखो 100 का मल्टीपल पहले तो 6 गुणा 100, फिर 10 का मल्टीपल 3 गुणा 10, और लास्ट में बच्चों 4 का मल्टीपल 4। ठीक है ना, तो हो गया 600 प्लस 30 प्लस 4 634, ये m plus N का मान है ना, दोनों को जोड़ दो। ठीक है ना, तीन छह सौ पच्चीस प्लस 9।
अब देखो ये जो लिख रखा है ना आपको 100 का जो मल्टीपल उसको लैम्डा नाम दिया गया है, तो ये लैम्डा है और ये है बच्चों आपका म्यू, और यहाँ पर तो 4 लिखा हुआ है ही, तो लैम्डा का मान 6 है और म्यू का मान 3 है। आपको इन दोनों का योग करना है लैम्डा प्लस म्यू का, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 6 प्लस 3 लैम्डा प्लस म्यू बराबर 6 प्लस 3, और यही होगा बच्चों आपका सही आंसर। क्लियर है? तो that is question number 1। चलें आगे, चलिए बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की अपने इंटीजर टाइप के अंदर। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में अपने को क्या करना है, अपने को क्या दिया गया है। देखिए an urn contain 3 red ball and 3 white ball. देखिए ना, एक थैले के अंदर 3 लाल तथा एन सफेद गेंदे हैं। Mister A drawn 2 ball together from the urn, the probability that they have the same colour is 1/2। देखो क्या है, मिस्टर ए ड्रॉ कर रहा है कितनी, 2 बॉल्स, 2 बॉलें सेलेक्ट कर रहा है टुगेदर, uh, दोनों एक साथ निकाल रहा है फ्रॉम the urn, थैले में से एक साथ। Then the probability that they have the same colour. तो देखो टोटल कितनी प्रॉबिलिटी, uh, कितनी बॉल है, n plus three, n plus three, ठीक है ना, उसमें से आपको 2 सेलेक्ट करनी है, ये तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम, और दोनों सेम कलर की होनी चाहिए, ठीक है, तो या तो दोनों की दोनों रेड हो सकती है, so that is three C two, और या दोनों की दोनों आपकी कैसी होनी चाहिए बच्चों, दोनों की दोनों व्हाइट होनी चाहिए, एन सी टू। ये मिस्टर ए निकालने की प्रोबेबिलिटी ये हो जाएगी जो दे रखी है आपको 1/2, ठीक है, एक इक्वेशन तो ये बन जाएगी, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, अगला अगली क्वेश्चन बना लेते हैं, फिर एक साथ सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, क्यों आगे क्वेश्चन दिया तो काम तो आएगा कहीं ना कहीं, अब कैसे काम आएगा वो आगे देखेंगे। अगला दिया है बच्चों ही आ, ये आ गया mister B one ball from the urn and not its colour and replace it. Mister B क्या कर रहा है, थैले में से एक बॉल निकालता है, उसका कलर देखता है कि हाँ ये रेड है, बड़ी अच्छी लग रही है, फिर उसको वापस थैले में रख देता है। क्यों फिर निकाली, क्यों वापस रख दी, क्योंकि कुछ और करना होगा उसके। आगे देखते हैं क्या दिया है। He then drawn a second ball from the urn and find that both ball have the same color. देखो उसकी किस्मत अच्छी क्या है, उसने वापस रखी और वापस दूसरी बॉल निकाली, ठीक है, और देखा कि वाह यार ये तो जो पहले बॉल जो कलर थी उसी कलर की दूसरी बॉल आ गई। And find that both ball have the same colour is five by eight, ठीक है, और उसकी प्रोबेबिलिटी दे रखी है कि इसके आने की जो चांस है ना वो 5/8 है। Then find the possible value of n, तो एन की पॉसिबल वैल्यू क्या होगी। तो देखो दूसरे केस में क्या हो रहा है, ध्यान से देखना बच्चों, उसमें दोनों चांस है उसके पास, जैसे पहली बार में उसने निकाली और उसके पास में जैसे फॉर एग्जांपल रेड बॉल आ गई, ठीक है, उसने वापस रख दी, अब दूसरी बार जब निकाल रहा है तब भी रेड ही आ रही है उसके पास में, एक चांस तो ये हो सकता है। दूसरा चांस ये हो सकता है कि पहली बार में उसने निकाली तो एन आई, एन में से कोई एक आई और फिर उसने वापस रखी, अब की बार दूसरी निकाली वो भी आपके पास में व्हाइट आ गई, क्योंकि व्हाइट आपके पास एन बॉल है, तो ऐसा हो सकता है। तो या तो थ्री इंटू थ्री और या फिर एन इंटू एन।
ऐसे आपके टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स आएंगे। टोटल आउटकम में क्या आएंगे, सबसे पहले एन प्लस थ्री बॉल है, एन प्लस थ्री में से कोई सी भी एक बॉल निकलेगी, फिर वो वापस रख देगा, और फिर वापस अभी भी एन प्लस थ्री है, फिर उसके पास में एन प्लस थ्री, ठीक है ना। तो ये हो जाएगी उसकी प्रोबेबिलिटी, और ये है बच्चों पांच बटे आठ, ठीक है। अब देखो जब आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे ना, तो यहां से n के दो मान मिलेंगे आपको, और इससे भी आपको n के दो मान मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो n बराबर एक तो दोनों में आएगा, ठीक है, और इसमें एक मान दूसरा आएगा आपके पास में, इसमें आएगा शायद n बराबर मेरे हिसाब से छह, और इसमें आएगा n बराबर नौ। आप चेक कर लीजिएगा कितना आएगा, एक तो वन आएगा दोनों के अंदर, दूसरा शायद इसमें सिक्स आएगा और इसमें नाइन आएगा, ठीक है। तो क्योंकि जो भी है आपके पास में दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए, इसलिए आपका जो सही आंसर होगा इसके अंदर वो होगा बच्चों n बराबर वन, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल एक इक्वेशन को मैं आपको सॉल्व करके दिखा देता हूं, ठीक है, दूसरी को आप सॉल्व कर लेना, ठीक है। कैसे करेंगे आइए देखते हैं। इसको सॉल्व किया जैसे थ्री सी टू कितना होता है, three plus n into n minus one by two, ठीक है, इंटू टू, ठीक है ना, इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर दो और बराबर n plus three into n plus two by one into two that is two, ठीक है। इस टू को एलसीएम ले लो तो ये कट जाएगा टू टू, और यहाँ पर टू से मल्टीप्लीकेशन, टू से डिवाइड, तो ये भी कट जाएगा। कितना आएगा देखो, छह गुणा दो बारह प्लस टू एन स्क्वायर और minus n that is two n बराबर n square plus five n और प्लस सिक्स। सारे डेटा को लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ, देखो एन स्क्वायर माइनस पांच और दो माइनस सात एन और प्लस छह बराबर जीरो। देखो इसके फैक्टर्स हो जाएंगे एन माइनस वन और एन माइनस सिक्स, तो एन के दो मान आ गए, एक तो एन बराबर एक और एक एन बराबर छह, ठीक है ना। ऐसे ही सेम तरीके से आप इसी को इक्वेशन को सोल्व करना है, नाइन प्लस एन स्क्वायर बराबर five by eight into n plus three का होल स्क्वायर, ठीक है ना। इसको आप सोल्व कीजिएगा और देखिएगा इसमें एन के ये दो मान आ रहे हैं, दोनों को संतुष्ट करना चाहिए, तो एन बराबर एक और एन बराबर छह। अब इस क्वेश्चन को करते टाइम पर कुछ बच्चों के दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा कि जब इस थैले में एक ही बॉल है तो ये दो सिलेक्ट कैसे कर सकता है पहले केस में। तो बच्चों उसमें कोई दिक्कत नहीं, अगर एक बॉल है ना तो उसमें फिर ये वाला केस बनेगा ही नहीं, उसमें सिर्फ पहले वाला केस ही बनेगा आपके पास में, ठीक है ना। अगर आंसर आपके पास में कभी कोई ऐसा क्वेश्चन आता है कि आपके थैले में पांच बॉल है और आपको दस बॉल सेलेक्ट करनी है, तो जिसमें पांच है ना उसमें से तो कभी दस सेलेक्ट होगी नहीं एक जैसी। हाँ ऐसा हो सकता है कि अगर ऐसा कोई चांस हो कि पांच इसमें से लेनी हो पांच उसमें से लेनी हो तब हो सकती है, नहीं तो इसका सिलेक्शन कितना हो जाएगा फिर जीरो हो जाएगा, वो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोनों में जो कॉमन आंसर आ रहा है वही होगा बच्चों आपका सही आंसर, और that is one, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री।
क्या करना है देखो क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर अपने को the sum of the binomial coefficients in the expansion of this is 64। देखो बच्चों, अगर कोई भी एक बाइनोमियल एक्सपेंशन होता है, ठीक है, उसके अंदर कोएफिशिएंट्स का सम निकालना हो और अगर दूसरी कोई भी चीज नहीं दी हुई हो तो x को वन पुट करने से आ जाता है, और वो है टू की पावर n, जो आपको 64 दे रखा है, that is to की पावर सिक्स, तो n बराबर आ जाएगा आपके पास में छह, ठीक है, क्योंकि और कोई कोएफिशिएंट तो है नहीं उसके अंदर, नहीं तो उसका भी रोल होता, बट यहाँ पर तो है नहीं, तो सीधा x बराबर वन पुट करने से आ जाएगा आपके पास। और वैसे भी देखिए बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स का सम आप सबने पढ़ा है, टू की पावर n ही होता है। आगे क्या दिया है, then the term independent of x, तो इसमें से x से इंडिपेंडेंट टर्म क्या होगी। देखो बच्चों, जब आपको n मिल चुका है तो आप अगेन इसकी जनरल टर्म लिख करके और देख सकते हो कि कौन सी टर्म होगी। तो that is six C R, x की पावर सिक्स माइनस are और इंटू वन अपॉन एक्स की power r, that is x की पावर are. X से इंडिपेंडेंट चाहिए तो दोनों को एक साथ लेकर के उसको जीरो करना है बच्चों आपको, तो आपको आर की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, तीन, और ये आर की वैल्यू तीन जब यहाँ पुट करोगे तो यही बच्चों वो आपकी टर्म होगी। क्यों? क्यों आप उससे को उस टर्म की वैल्यू पूछिए तो ये तो उसमें आएगा नहीं, लेकिन ये तो आएगा उसमें सिक्स सी थ्री, तो, तो six into five into four that is twenty by six, twenty into six by six that is twenty. तो यही होगा बच्चों इसका सही आंसर आपका, ठीक है ना। ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन था। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। ये देखो बच्चों, मैंने आपको जो ट्रिक बताई थी ना वो बहुत काम में आएगी इस क्वेश्चन के अंदर। देखो मैंने क्या कहा था आपको, n अगर ऊपर समान हो, तीनों में समान है, तो जो बड़ा है ना नीचे उसको ऊपर रखना है, एन सी आर बटे N C R minus one. तो ये तो दे रखा है बच्चों अट्ठाईस और ये दे रखा है छप्पन, ठीक है। लेकिन ऐसा लिखने से क्या होगा अपना, देखो एन सी आर में से ऊपर वाले का तो नीचे सीधा आ जाएगा आर, और इन दोनों का डिफरेंस आ जाएगा N plus one minus R, ठीक है ना। इसमें से घटाओगे तो ये माइनस और ये प्लस हो जाएगा, और इसको काट भी देना, ये दो बार कट जाएगा, तो यहां से मिलेगा आपको कितना, two N plus two minus two R बराबर R, that is equation number one, ठीक है। और नहीं तो एक काम करो, इसको लिखो ही मत, ठीक है ना। अपन क्या करेंगे, यहाँ से सीधा एन ही निकालेंगे, ठीक है ना। ये कितना हो जाएगा आर बाई टू, इसको उधर आर को मल्टीप्लाई कर दो, आर को इधर ले आओ आर, और वन भी इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगी वैल्यू ऑफ एन, ठीक है। ऐसा एक हम देखो दूसरे वाले में करते हैं, क्यों अपने को आर चाहिए ना, तो उसको आ, अपन यूजी क्यों कर रहे हैं एन को। दूसरे वाले में भी बड़ा छोटा, इसमें देखो आर प्लस वन और आर को लेंगे तो N C R plus one बटे एन सी आर, तो नीचे तो आ जाएगा आर प्लस वन और ऊपर आ जाएगा इन दोनों का difference, N C R plus one की वैल्यू आठ और ये अट्ठाईस, ठीक है। इस बार किससे कटेगा देखो, इस बार ये कटेगा आपका चार से दो बटे सात। देखो बच्चों अपने एन की वैल्यू चाहिए तो एक काम करते हैं, क्या काम करते हैं, ऊपर आ, इसको इधर ऐसे एज it is रखते हैं एन माइनस आर, ठीक है ना, इसको इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं two by seven into R plus one, तो ये भी एन की वैल्यू है, इसको भी इसके बराबर कर दो, एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी two by seven R plus one और प्लस आर, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर लो, क्योंकि ये भी एन की वैल्यू वो भी एन की वैल्यू दोनों बराबर होगी, इस आर से आर तो कट जाएगा और बाकी को आप बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हो। इसमें एलसीएम लोगे तो आर माइनस टू आएगा, ठीक है, तो इधर तो मल्टीप्लाई हो जाएगा सात और इधर आ जाएगा चार गुणा आर प्लस वन, कितना आएगा देखो seven R minus four R that is three R और फोर्टीन इधर आ जाएगा फोर्टीन प्लस फोर एटीन, तो आर की वैल्यू मिल जाएगी बच्चों यहाँ से आपको आसानी से, that is six, और यही होगा बच्चों आपका आंसर। देखिए नहीं तो ये क्वेश्चन बहुत बड़ा हो जाता अभी, अगर आपको ये ट्रिक पता है तभी आप इसको इतने आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो जो चीज आपको बताई जाती है उनका हमेशा क्वेश्चनों में यूज करने की कोशिश कीजिएगा बच्चों। चलिए इसी के साथ बात कर लेते हैं अपने आज के इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन में देखिए अपने को क्या करना है। Four couples husband and wife, ठीक है ना, चार कपल मीन्स टोटल आठ लोग हैं बच्चों। Decide to form a committee to four member, वो जो आठ लोग हैं वो चार लोगों की एक कमेटी बनाना चाहते हैं। Then the number of different committees that can be form in which no couple finds a place is. देखो ये रहे चार कपल, इसमें भी मेल और फीमेल दोनों है, इसमें भी दोनों है, एम वन एफ वन नाम दे दो, नहीं तो आपको लगेगा आइडेंटिकल है, M two F two, M three F three और ये एम फोर एफ फोर, ठीक है ना। एक कपल ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, ठीक है। ये जो आठ लोग हैं बच्चों, इनमें से आपको चार लोगों की कमेटी बनानी है, और जैसे उन चार में अगर ये एम वन आ जाता है ना तो बच्चों ये एफ वन नहीं आना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे अगर आपने एक कमेटी ऐसी बनाई कि इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर लिया, इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर लिया, इन दोनों में से भी किसी एक को सिलेक्ट और इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट, और इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो चार सिलेक्शन हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, ऐसा करने से अपना काम हो जाएगा क्या? तो बिल्कुल होगा, क्योंकि आपने इन दोनों में से एक को ही सिलेक्ट किया ना, तो ये दोनों कभी साथ आएंगे ही नहीं। ऐसे इन दोनों में से भी एक आएगा, चाहे मेल आए या फीमेल आए, आएगा तो एक ही ना। तो अपना को यही तो अपना मोटिव था कि दोनों लोग एक साथ नहीं आने चाहिए, ठीक है। तो ये काम आपका हो गया, इसको सॉल्व कर लो, यही है बच्चों आपका आंसर, that is sixteen. Clear है? तो ये हो गया बच्चों आज का आपका पेपर, ठीक है। बहुत ही अच्छा पेपर था, आप सभी ने अच्छी तरीके से किया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया हो तो आप लोग डाउट क्लास में आके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। Clear? Okay, thank you very much.